हेलो बच्चों नमस्कार। आपके अपने परिवार Rojgar with ankit में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे साथी, और बहुत बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त जुड़ेंगे, एक बार सभी दोस्त जुड़ेंगे और बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसे हैं आप सब लोगों के हालचाल, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई। बच्चे अंकित यादव, रागनी, RWA के स्टूडेंट, निषाद, अमन, शिवम, पीताम्बर, रघु, नीरज, रविंदर, राहुल, विनीत, अभि सिंह, अमृता, भीम कुमार, मनोज, दीपक चौधरी, अरुण ठाकुर, बलवंत, राजीव, हरिओम तिवारी, पिंटू राज, निजामुद्दीन। चलिए सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज का जो हम लोगों का टॉपिक है बच्चे, वो है हम लोगों का टॉपिक बच्चे समय तथा दूरी, यानी time & distance आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। और time & distance जो पहले क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे गए हैं, लगभग लगभग हर एक टाइप को हम लोग कवर कर चुके हैं। बहुत शानदार तरीके से हम लोग देखेंगे। कुल मिला के हम दोनों का मेन मोटो रहने वाला है, आपका और मेरा मेन मोटो रहने वाला है कि क्वेश्चन हम लोगों से ना छूटे, क्वेश्चन हम लोगों से ना छूटे मेरे दोस्त। पीएचडी हम लोगों को नहीं करनी है, कंपैरिजन हम लोगों को नहीं करना है, बस चीजें जो हैं इस तरीके से हो जाएं कि हम लोगों का क्वेश्चन नहीं बचना चाहिए। ठीक है, शुरुआत करने जा रहे हैं मेरे दोस्त अब अपने टॉपिक से। तो आज का जो हम लोगों का टॉपिक है वो है मेरे दोस्त time & distance. हम लोग बात करने वाले हैं time & distance की, हम लोग बात करने वाले हैं, यानी समय तथा दूरी की हम लोग बात करने वाले हैं। अगर मैं बच्चे इसी में देखूं, इसी में थोड़ी सी बात देखूं कि चाल बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे चाल बराबर जो होता है वो दूरी बटे समय होता है। क्या होता है? दूरी बटे समय होता है। दूसरी बात अगर मैं पढ़ता हूं, अगर मेरी चाल जो है वो किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई है, अगर मेरी चाल जो है वो किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई है और मैं मीटर पर सेकंड में बनाना चाहता हूं, तो जस्ट मैं पाँच बटे अट्ठारह की गुणा कर दूंगा, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा दोस्त? मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर मेरी चाल जो है वो मीटर पर सेकंड में दी हुई है और मैं उसे किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना चाहता हूं, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? किलोमीटर प्रति घंटे में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा बेसिक था। हम लोग इसमें ट्रेन के भी क्वेश्चंस कर रहे होंगे, ट्रेन के क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट मैं क्वेश्चंस के साथ आप लोगों को बता रहा हूँ। क्वेश्चंस चलते रहेंगे, कॉन्सेप्ट मैं उसके साथ के साथ आप लोगों को डिस्कस करता रहूंगा, जिससे कि आप लोगों को क्वेश्चंस के साथ वो कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, शुरुआत करने जा रहा हूं बच्चे। अब जितना कम डिस्टर्ब आप लोग करेंगे चीजें उतनी ही आप लोगों के दिलो दिमाग में सेट हो रही होंगी। अगर मैं पहले क्वेश्चन की बात करता हूं मेरे दोस्त, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। एक ट्रेन बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, तो ट्रेन द्वारा पंद्रह मिनट में तय की गई दूरी आपसे पूछा है। अगर मैं बच्चे दूरी की बात करता हूं तो दूरी का फॉर्मूला आप लोग सभी जानते हैं कि चाल गुणा समय होता है। सबसे बड़ा खेल जो है वो है यूनिट का कन्वर्जन। आप यूनिट को कन्वर्ट कैसे करते हैं ये सबसे बड़ा खेल है बच्चे। एक बार कन्वर्जन अगर आप लोगों से ठीक से आ गया तो बहुत सारी चीजें दिक्कतें आप लोगों की सॉल्व हो जाएंगी। अगर मैं चाल की बात करता हूं तो चाल किस में दिया हुआ है, किलोमीटर प्रति घंटे में। आप ये यूनिट क्वेश्चन में लिखेंगे तभी आप लोग बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे। समय कितना दिया हुआ है, पंद्रह मिनट। अब देखो मिनट से घंटे तो नहीं कट सकता। बात को थोड़ी सी ध्यान से समझना। क्या आप लोग जानते हैं कि ये नीचे एक घंटा लिखा हुआ है? एक घंटे की जगह क्या आप लोग मेरे दोस्त इस घंटे की जगह साठ मिनट लिख दूं तो आपको कोई दिक्कत परहेज है क्या? यहां जो नीचे एक घंटा लिखा हुआ था, जस्ट आपने क्या लिख दिया, आपने नीचे साठ मिनट लिख दिया उसकी जगह। आपने देखा पंद्रह चौका साठ हो जाएगा, मिनट से मिनट कट जाएगा, तो सवाल का जवाब क्या आ जाएगा, अट्ठारह किलोमीटर इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे, अट्ठारह किलोमीटर इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो आप लोगों के सामने है। जब भी कोई आप लोगों के सामने पहिए का क्वेश्चन आता है, पहले मैं पहिए का कॉन्सेप्ट आप लोगों को बता देता हूं। जब भी कोई पहिए का कॉन्सेप्ट आप लोगों के सामने आता है, ये रहा वो पहिया जिसकी बात मैं कर रहा हूं। अगर इस पहिए की त्रिज्या जो है आप लोगों को आर दी हुई है, अगर मैं पूछूं कि ये एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता है तो आप कहेंगे अपनी परिधि के बराबर दूरी तय करता है, यानी एक चक्कर में तय की गई दूरी जो है वो टू पाई आर है। मैंने मान लिया किसी दूरी को तय करने में इसे एन चक्कर लगाने पड़ते हैं, यानी चक्करों की संख्या की गुणा अगर आप टू पाई आर में कर देंगे तो आपके सामने दूरी निकल के आ जाएगी। N into two pi R, N into two pi R बराबर दूरी होता है। मेरी बात आप लोगों के समझ में आ गई तो ध्यान से सुन लेना मेरे दोस्त। क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। चक्करों की कितनी संख्या है, चार हजार है बच्चे। इसकी गुणा हम टू पाई आर में कर देंगे। पाई की वैल्यू कितनी है, बाईस बटे सात है। आर की वैल्यू आप लोगों को नहीं पता है तो दूरी निकल के आ जाएगी। दूरी कितनी है, साठ है, तो बच्चा इसकी किलोमीटर है तो मीटर बनाने के लिए हजार से गुणा कर देंगे। तो यहां से आप लोग देखेंगे बच्चा एक दो तीन, एक दो तीन कट जाएगा, चार से काटेंगे पंद्रह बार कट जाएगा। तो यहां से आर की वैल्यू क्या आएगी, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच होगा और बाईस दूनी चवालीस हो जाएगा। होगा या नहीं, तो यहां से आप लोग आंसर निकाल सकते हैं। चवालीस तिया एक सौ बत्तीस होते हैं वो ज्यादा हो जाएगा, दो पॉइंट कुछ आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोग अपने दिलो दिमाग में रहेंगे कि अगर चक्रों के संख्या की गुणा टू पाई आर में कर देते हैं तो वो क्या निकल के आ जाएगा, वो दूरी निकल के आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन आप लोगों के सामने है, फटाफट से पढ़ेंगे क्वेश्चन को, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे और जवाब देने की कोशिश करेंगे कि क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। 400 मीटर लंबी ट्रेन 300 मीटर लंबे पुल को 70 सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की गति क्या होगी। अब ट्रेन का कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बता देता हूं, ध्यान से सुनिए। जब भी आप लोगों से कहा जाए कि ये एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है L1, ये किसी ऐसी वस्तु को पार करती है जिसकी लंबाई है L2, ये वस्तु स्थिर वस्तु है। बच्चे ध्यान से सुनना, जब भी कोई ट्रेन जो है किसी ऐसी वस्तु को पार करती है जिसकी अपनी खुद की भी लंबाई है लेकिन वो चलती नहीं है, जैसे सुरंग को पार करना, जैसे पुल को पार करना, जैसे खड़ी हुई ट्रेन को पार करना, जैसे प्लेटफॉर्म को पार करना, तो उस केस में पार करने में लगने वाला समय कितना होता है मेरे दोस्त? दूरी के केस में दोनों वस्तुओं की लंबाई लिख देंगे, अपॉन बच्चे चल कौन सी ट्रेन रही है, ये वाली ट्रेन चल रही है तो इसकी चाल लिख देंगे। ये वो समय होता है जब एक ट्रेन जो है किसी ऐसी वस्तु को पार करती है जिसकी लंबाई L2 है और वो स्थिर है। ठीक है, इस क्वेश्चन पे आइए फटाफट, ये क्या कहना चाह रहा है। 400 मीटर लंबी ट्रेन 300 मीटर लंबे पुल को पार करती है 70 सेकंड में। हम लोगों से चाल पूछा है, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। दूरी मतलब दोनों वस्तुओं की लंबाई, पहली वस्तु की लंबाई कितनी है 400 मीटर है, दूसरी वस्तु की लंबाई कितनी है 300 मीटर है, अपॉन में समय हो जाएगा और समय कितना लेती है 70 सेकंड का समय लेती है। तो मेरे दोस्त यहां से जवाब हो जाएगा 400 और 3 700 मीटर बटे 70 सेकंड हो जाएगा। यहां से आप चीजों को समझेंगे तो जवाब क्या हो जाएगा 10 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। अब सवाल उठता है कि आंसर मीटर प्रति सेकंड में दिया हुआ है या किलोमीटर प्रति घंटे में दिया हुआ है। मेरे दोस्त उसने किलोमीटर प्रति घंटे में दिया हुआ है तो जस्ट आप लोग अट्ठारह बटे पांच से गुणा कर दोगे तो ये किलोमीटर प्रति घंटा निकल के आ जाएगा। पांच दूनी दस, तो सवाल का जवाब कितना हो जाएगा 36 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर चार की तरफ चलते हैं बच्चा। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर चार, फटाफट एक बार समझने की कोशिश करिए बच्चे। क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर चार ये कहता है कि 175 मीटर लंबी एक ट्रेन 36 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करती है, तो 125 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में उसे कितना समय लगेगा? जस्ट उसी कॉन्सेप्ट पर है जो आप लोगों को अभी बताया था। समय बराबर मैं आपसे पूछना चाहूं तो समय बराबर होता है दोनों वस्तुओं की लंबाई कितनी है। पहली वस्तु की लंबाई है 175 मीटर, दूसरी वस्तु की लंबाई जो है वो 125 मीटर है। और बच्चे ट्रेन की चाल कितनी है? ट्रेन की चाल है 36 किलोमीटर प्रति घंटा। यहां देखेंगे ये मीटर में है, ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो इसकी गुणा पांच बटे अठारह, इसका बटे ऊपर जाएगा, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। बच्चे ये किस में दी हुई थी? किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई थी। अगर इसकी गुणा पांच बटे अट्ठारह में कर देंगे तो मीटर प्रति सेकंड में ये कन्वर्ट हो जाएगा। समझिए थोड़ा सा ध्यान से, अगर यहां से देखो 175 और 125 कितना हो जाएगा? 300 मीटर हो जाएगा। गुणा में 18 सेकंड दिया हुआ है और नीचे बच्चा 36 पंजे 180 मीटर दिया हुआ है। जीरो से जीरो उड़ गया, मीटर से मीटर उड़ गया, 18 से 18 उड़ गया। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? 30 सेकंड इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number A is the right answer. क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच की बात करते हैं, ये रहा क्वेश्चन नंबर पांच। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। समझिए, जॉन बाइक द्वारा दो बटे तीन दूरी तय करता है और शेष छह किलोमीटर पैदल यात्रा करता है। बच्चे ध्यान से सुनिए, अगर मैं बाइक से दूरी आप लोगों से कहूं कि बाइक से वो कितनी दूरी तय करता है, तो आप कहेंगे अगर टोटल दूरी तीन है तो उसमें से दो जो है वो बाइक से तय करता है, तो पैदल कितनी बच जाएगी? अगर मैं आपसे पैदल पूछूं तो आप कहेंगे तीन में से दो तय कर चुका है तो तीन में से एक जो है अभी बची हुई है। उसने कहा है शेष दूरी जो है वो छह किलोमीटर की पैदल यात्रा करता है, तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? अट्ठारह हो जाएगी। एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? अट्ठारह। वह पूरी यात्रा में कितने किलोमीटर की यात्रा करता है, तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? अट्ठारह हो जाएगा। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? अगर दो बटे तीन वो बाइक से तय कर चुका है तो एक बटे तीन बची होगी और वो कह रहा है कि छह किलोमीटर बचती है, तो एक बटे तीन बराबर छह, तो एक बराबर किसके आ जाएगा? वही अट्ठारह किलोमीटर टोटल दूरी निकल के आ जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चे, क्वेश्चन नंबर छह फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
समझिए क्वेश्चन ने क्या कहा है। क्वेश्चन ने यह कहा है भोपाल से वाराणसी जाने में ट्रेन की गति 100 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि वाराणसी से भोपाल वापस आने पर इसकी गति 80 किलोमीटर पूरी प्रति घंटा है। तो पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल क्या रही होगी? मेरे दोस्त मेरी बात को थोड़ा सा दिमाग में बैठा लेना। जब भी कोई दो बराबर दूरी, सबसे पहले तो औसत चाल का जो है वो जनरल फॉर्मूला सुनो कि औसत चाल का जनरल फॉर्मूला क्या होता है। अगर मैं औसत चाल का जनरल फॉर्मूला आप लोगों से पूछूं तो आप कहेंगे कुल दूरी को अगर कुल समय से विभाजित कर दोगे तो आपके सामने औसत चाल निकल के आ जाएगी। यहां पे केस बता देता हूं बच्चे, दो दो केस बता देता हूं। पहला केस क्या है? पहला केस यह है कि जब दो बराबर दूरी, जब दो बराबर दूरी आप लोगों से कहे कि अलग अलग चाल से तय की जाती है, जब दो बराबर दूरी अलग अलग चाल से तय की जाती है तो उस पूरी यात्रा की औसत चाल क्या होती है? उस पूरी यात्रा की औसत चाल जो होती है दोस्त वो ये होती है। अगर दो बराबर दूरी अलग अलग चाल से तय की जाती है तो पूरी यात्रा की जो औसत चाल होती है वो ये होती है। अगर वो आपसे ये कहता है कि तीन बराबर दूरी, तीन बराबर दूरी, तीन इक्वल डिस्टेंस आप लोगों की अलग अलग स्पीड से तय की जाती है और आप लोगों से एवरेज स्पीड पूछी जाती है तो उसका आप डायरेक्टली फॉर्मूला लगा सकते हैं three S one S two S three, S one S two plus S two S three हो जाएगा प्लस एस थ्री एस वन हो जाएगा। तो ये दो फॉर्मूले आप लोग अपने दिलो दिमाग में बैठा के सेट रखेंगे। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है ये। तो इसका जनरल फॉर्मूला होता है कुल दूरी को कुल समय से विभाजित कर देंगे। जब दो बराबर दूरी अलग अलग चाल से तय की जाती है तो ये फॉर्मूला लगता है। जब तीन बराबर दूरी अलग अलग चाल से तय की जाती है तो ये फॉर्मूला लगता है। ठीक है, अब देखिए बच्चा क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझिए। क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, भोपाल से वाराणसी जो गया वो 100 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से गया और वाराणसी से जब भोपाल आया तो 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आया। तो दोनों तरफ से दूरी समान थी तो formula 2 into S one into S two हो जाएगा, अपॉन में दोनों का योग यानी 100 और 80 180 हो जाएगा। यहां से देखिए जीरो से जीरो कट गई, आठ दूनी सोलह सौ बटे अट्ठारह हो जाएगा। ठीक है, आप देखेंगे यहां से चार से काटेंगे, चार चौक सोलह जीरो आ जाएगा, चार से तो नहीं कटेगा, दो से कटेगा आठ सौ बार, दो से कटेगा नौ बार, नौ अट्ठे बहत्तर होते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर होते हैं, अट्ठासी पॉइंट आठ हो जाएगा, अट्ठासी पॉइंट आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, अट्ठासी पॉइंट आठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। Option number option number B इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सात आप लोगों के सामने है, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
क्वेश्चन नंबर सात आप लोगों के सामने है, क्या कहा है क्वेश्चन ने, ठीक है। चलिए 180 कैसे आया भाई, फॉर्मूला देख लो, दिमाग से बिल्कुल मतलब ये कर रहे हो कि हरकतें की जैसे मतलब दिमाग गड़बड़ी कर रहा है भाई। दोनों चालों का योग नीचे लिखा जाता है और 100 और 80 को जोड़ोगे तो 180 ही आएगा, है ना। तो थोड़ा सा दिमाग का यूज करना है, थोड़ा दिमाग खोल के बैठना है मेरे दोस्त क्लास में, ऐसा नहीं है। फटाफट बताइए, रोहित और दिनेश चौसठ किलोमीटर दूर हैं, तो फटाफट इन्हें बना दीजिए। यहाँ रोहित है और यहाँ कौन है, यहाँ दिनेश है। दोनों के बीच की दूरी कितनी है, चौसठ किलोमीटर आप लोगों को दी हुई है। रोहित 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल सकता है, इसकी गति कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा दी हुई है। और दिनेश जो है वो 17 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल सकता है, कितनी गति दी हुई है, 17 किलोमीटर प्रति घंटा दी हुई है। तो उसने कहा है यदि वे एक दूसरे की ओर यात्रा कर रहे हैं तो वे कितने घंटे बाद मिलेंगे। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल होता है। समय बराबर दूरी बटे चाल होता है। दूरी कितनी है, चौसठ दी हुई है। चाल, जब दो वस्तुएं विपरीत दिशा में चलती हैं, यानी जब दो वस्तुएं विपरीत दिशा में चलती हैं तो दोनों की चालों का योग ही सापेक्ष चाल होती है। जब दो वस्तुएं एक ही दिशा में चलती हैं तो दोनों की चालों का अंतर ही आप लोगों की रिलेटिव स्पीड होती है, सापेक्ष चाल होती है। तो ये दोनों वस्तुएं विपरीत दिशा में चल रही हैं, दोनों को जोड़ोगे तो 32 किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा, यानी कि इन्हें मिलने में लगने वाला समय क्या होगा, ये दो घंटे बाद जो है दोनों वस्तुएं आपस में मिल रही होंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं बच्चे, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के सामने दिया हुआ है, फटाफट से क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है दोस्त, यदि कोई लड़का अपने घर से स्कूल आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाता है तो वह तीस मिनट की देरी से पहुंचता है। यदि वह बारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है तो वह समय पर पहुंच जाता है, तो उसके घर से उसके स्कूल की दूरी क्या होगी। मेरे दोस्त, जब भी आप लोगों को क्वेश्चन के अंदर समय में अंतर दिया हुआ हो, पहचान करना सिखा रहा हूं, जब भी आप लोगों को क्वेश्चन में समय में अंतर दिया हो, और ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। समय में अंतर कैसे? अगर इतने की गति से जाता है तो इतनी पहले पहुंच जाता है, इतने की गति से जाता है तो इतना लेट पहुंचता है। यानी जहां पहले और बाद का क्वेश्चन दिया हो, जहां आपको लगे कि यहां समय में अंतर आप लोगों को दिया हुआ है, तो बच्चे आप क्या करना, दूरी का एक डायरेक्टली फॉर्मूला याद रख लेना, एस वन एस टू दोनों गतियों का अंतर होता है, इनटू में समय में अंतर होता है।
बस इस फॉर्मूले को याद रख लेना, आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों को लगता है कि समय में अंतर दिया हुआ है, ऐसा कोई क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें 10 मिनट पहले 15 मिनट बाद का कुछ मामला दिया हुआ है, तो ध्यान से समझेंगे। चलो कुछ समझ नहीं आ रहा है, अच्छी बात है बच्चे, नहीं समझ आ रहा है तो आपके समझने लायक अब ये है भी नहीं है ना। एक बार क्लास में हो गया है और अभी जो है वो छुटके से चैप्टर चल रहे हैं और उसमें भी आप लोगों का जो है ना, आप लोगों का वही ड्रामाबाजी शुरू हो चुका है। पेपर आपके सिर पर है और आप लोगों की हरकतें जो हैं ऐसी हैं जैसे आप लोगों ने ठान लिया है कि सिलेक्शन तो हमें दूर दूर तक नहीं लेना है, सिलेक्शन तो हमें दूर दूर तक नहीं लेना है, ठीक है। चलिए समझिए बच्चे, पहली चाल गुणा दूसरी चाल अपॉन दोनों चालों का अंतर इंटू समय में अंतर जो होता है वो दूरी का फॉर्मूला होता है। इससे पहले वाला क्वेश्चन पढ़िएगा। यदि कोई लड़का अपने घर से स्कूल जो है, स्कूल जो है बच्चे वो आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है। ये आप लोगों का घर है बच्चा, ये आप लोगों का घर है और ये जो दिया हुआ है ये स्कूल दिया हुआ है। ध्यान से सुनना, ऐसे ही अपनी तरफ से एक टाइम मान लेते हैं कि स्कूल पहुंचने का करेक्ट टाइम जो है वो आठ बजे है। आप इसे कुछ भी मान सकते हैं, बस आपको समझाने के लिए ये मैंने टाइम माना है, ठीक है। अब देखिए बच्चे क्या होगा, यदि कोई लड़का जो है अपने घर से स्कूल आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है, आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है, यानी यहां से आठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है, तो वह तीस मिनट की देरी से पहुंचता है, यानी पहुंचना तो आठ बजे चाहिए था, लेकिन पहुंचा कितने बजे है, आठ बज के तीस मिनट पे पहुंचा है। यदि वह बारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है बच्चे, अगर वो बारह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है तो वह समय पर पहुंच जाता है, यानी करेक्ट आठ बजे पहुंच जाता है। तो अगर मैं देखूं कि यहां समय में अंतर कितना आ रहा है, तो आप कहेंगे समय में अंतर जो है वो तीस मिनट का दिया हुआ है। यहां आठ बजे पहुंचता था, यहां साढ़े आठ बजे पहुंचता था, तो समय में अंतर कितना है, तीस मिनट का दिया हुआ है। बच्चे जहां समय में अंतर होता है वहां दूरी कैसे निकाली जाती है? पहली चाल कितनी है, आठ है, दूसरी चाल कितनी है, बारह है, दोनों चालों का अंतर कितना है, चार है, इंटू समय में अंतर कितना है, तीस मिनट है, और इसे घंटे बनाओगे तो साठ से विभाजित करोगे। ये आपके सामने जो है, ये आपके सामने जो है बच्चा क्या हो जाएगी, ये आपके सामने जो है दूरी निकल के आ जाएगी। चार दूनी आठ से आठ कट जाएगा, तो घर से स्कूल की दूरी एक ही लाइन में निकल के आ गई। क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का जवाब जो है बच्चे वो बारह किलोमीटर हो जाएगा। तो फॉर्मूला मैं आप लोगों को बता चुका हूं, डायरेक्टली आप लोगों का उसी से आंसर आएगा। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने है, जल्दी से बताइए दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है, दीपक और विनोद की गति आप लोगों को दी हुई है, यानी आप लोगों को चाल का अनुपात दिया हुआ है। यदि विनोद की गति चौरासी दी हुई है, भाई ये दीपक की गति है, ये विनोद की गति है, विनोद की गति मेरे हिसाब से बारह दी हुई है, उसने कितनी दी है विनोद की गति चौरासी दी हुई है, तो एक पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। अगर एक पार्ट की वैल्यू सात हो चुकी है तो दीपक की गति यानी वो उन्नीस पार्ट की वैल्यू पूछना चाह रहा है, तो उन्नीस में सात की गुणा कर देंगे तो एक सौ तैंतीस हो जाएगा। उन्नीस में सात की गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ तैंतीस इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। बताइए दोस्त क्वेश्चन नंबर दस का जवाब क्या हो जाएगा। आराम से क्वेश्चन को पढ़िए और सवाल का जवाब दीजिए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। वॉइस चेक करना भाई, मिसमैच हो रही है, फास्ट कराओ रिवीजन भाई, बाद में कर लेना, टू एक्स की स्पीड पे कर लेना, फास्ट करना है, है ना, अभी नहीं हो पाएगा फास्ट, इसीलिए तो आप लोगों का समस्या का कारण बना हुआ है ये चैप्टर। हाँ चलिए, एक मोटरसाइकिल 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है और प्रत्येक घंटे के अंत में इसकी गति में सात किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि होती है। यह दो सौ पच्चीस मीटर, यह दो सौ पच्चीस मीटर की दूरी में कितना समय लेगी, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, चलिए बच्चे, वैसे तो ये क्वेश्चन ए आपका एपी का है, लेकिन समझा देता हूं। पहले घंटे में उसने 25 किलोमीटर की चाल से चली तो 25 किलोमीटर हो गई दूरी। दूसरे घंटे में 7 किलोमीटर उसने बढ़ाई तो 32 हो गई। तीसरे घंटे में उनतालीस हो जाएगी, फिर सात किलोमीटर बढ़ाएगी छियालीस हो जाएगी, फिर सात किलोमीटर बढ़ाएगी तो बच्चा तिरपन हो जाएगी, और फिर साठ किलोमीटर, सात किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाएगी तो साठ हो जाएगी। आपको टोटल दूरी कितनी तय करनी है, तो आपको टोटल दूरी जो है वो दो सौ पच्चीस तय करनी है। तो जब तक आप लोग जो है ना एपी नहीं पढ़ते हैं, जब तक आप लोग एपी नहीं पढ़ते हैं तब तक आप लोग इसे डायरेक्टली जोड़ के देख लो कहां दो सौ पच्चीस बैठ रहा है। तो आप लोगों ने देखा एक दो तीन चार पांच छह, लगभग कितना बैठ रहा है, पांच और दो सात, नौ और सात सोलह, छह बाईस, तीन पच्चीस को पांच हासिल दो, दो और दो चार, तीन सात तीन दस चार चौदह पांच उन्नीस और छह कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। यानी छह घंटे में पूरी दो सौ पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आपसे इतना ही पूछेगा, ज्यादा से ज्यादा वो सात आठ तक पूछ सकता है, इससे बड़ा आप लोगों से नहीं पूछेगा क्योंकि एपी आप लोगों के सिलेबस में दोस्त नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्त क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ।
बताइए फटाफट, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जवाब क्या हो जाएगा? पढ़िए एक बार क्वेश्चन, और कोई तरीका नहीं है, फिर इसका एपी ही एकमात्र तरीका बचता है, two A plus N minus one into D वाला फॉर्मूला बन जाएगा बच्चे, उससे फिर आप लोगों को सॉल्व करना पड़ेगा। समझिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, एक कार सात घंटे में चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी तय करती है, यानी चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से मेरे दोस्त वो सात घंटे चलती है। उसी दूरी को छह घंटे में तय कराने के लिए कार की गति क्या होनी चाहिए, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। तो बच्चे जब दूरी वही है, अब ध्यान से एक कॉन्सेप्ट समझिए, अगर दूरी समान होती है, बच्चे ध्यान से सुनना, यहां एक लाइन अपनी कॉपी में लिख लेना, अगर दूरी समान होती है, अगर दूरी समान होती है तो चाल का उल्टा जो होता है वो समय का अनुपात होता है, और समय का उल्टा जो होता है वो चाल का अनुपात होता है। याद रखना, अगर आपको किसी क्वेश्चन के अंदर जो है वो दूरी समान दी हुई है, दूरी समान दी हुई है तो बच्चे चाल का अनुपात जो होगा उसी का उल्टा क्या हो जाएगा, समय का अनुपात हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां ध्यान से सुनिए बच्चे, पढ़ते हैं ध्यान से। अगर उसने दूरी, उसी दूरी को, यहां दूरी समान दिया हुआ है तो यहां देख लीजिए समय का अनुपात क्या दे रखा है, समय का अनुपात दे रखा है, पहले सात था, अब कितना कर दिया गया है, समय का अनुपात छह कर दिया गया है। तो बच्चे चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, चाल का अनुपात उल्टा, अगर पहले छह थी तो अब सात कर दी गई है। पहले चाल दी हुई है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, अगर छह बराबर चौवन है तो क्या एक बराबर जो है वो नौ के आ जाएगी, छह बराबर चौवन तो एक बराबर नौ के आ जाएगी, तो सात बराबर कितने के आएगी मेरे दोस्त, नौ की मल्टीप्लाई कर देना, तो अब जो उसकी चाल रही होगी वो तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा रही होगी। क्या हो जाएगी मेरे दोस्त, अब जो उसकी चाल रही होगी तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। ठीक है, दस रोंग हो गया सर जी, दस को देख लो एक बार जोड़ के देख लो, पच्चीस में सात जोड़ा, हर घंटे पर सात किलोमीटर की वृद्धि होती है, तो बत्तीस सात उनतालीस सात छियालीस सात तिरपन सात साठ हो जाएगा। पांच दो सात नौ सात सोलह छह बाईस तीन पच्चीस को पांच हासिल दो छह दो आठ पांच तेरह चार सत्रह तीन बीस तीन तेईस दो पच्चीस हो जाएगा। जाना कितना है दो सौ पच्चीस, एक दो तीन चार पाँच छह हो जाएगा। ठीक है भाई, तो दो सौ पच्चीस बिल्कुल इतना ही समय लगेगा। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब।
क्वेश्चन नंबर बारह आप लोगों के सामने दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। T1 और T2 400 kilometre दूर है मेरे दोस्त, आप लोग T1 यहां लिखिए और इसके बाद जो है वो T2 जो है वो यहां लिखिए। दोनों के बीच की दूरी कितनी है, तो दोनों के बीच की दूरी जो दी हुई है वो 400 किलोमीटर दी हुई है। सुबह आठ बजे बस ए और बी क्रम से T2 और T1 के लिए T1 और T2 को एक साथ छोड़ती हैं। यहां से बस ए निकलती है और यहां से मेरे दोस्त बस बी निकलती है। ये T2 के लिए प्रस्थान करती है, ये वाली बस T1 के लिए प्रस्थान करती है। यदि A और B की गति क्रमशः जो है, इसकी गति जो दे रखी है वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है और इस वाले की गति जो दे रखी है वो 70 किलोमीटर प्रति घंटा आप लोगों को दी हुई है। तो समझिए आगे क्या कहना चाह रहा है। वो कह रहा है वे किस समय मिलेंगे, यानी आप लोगों से वो पूछना चाह रहा है, ठीक है। देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि ये किस समय मिलेंगी तो समय बराबर दोनों की दूरी होता है, दूरी बटे चाल हो जाता है। दोनों के बीच की दूरी है 400 किलोमीटर और चाल कितनी हो जाएगी, जब दो वस्तु विपरीत दिशा में चल रही होती हैं तो दोनों की चालों का योग ही सापेक्ष चाल होती है। किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा, तो क्या चार घंटे बाद ये मिल रही होंगी। अगर इनके चलने का समय मैं आपसे पूछूं तो चलने का समय जो है वो, चलने का समय जो है वो आठ बजे दे रखा है, चलने का समय जो है वो आठ बजे दे रखा है, तो चार घंटे बाद मिलेंगी तो क्या वो दोपहर बारह बजे मिलेंगी? क्या गलत है दस क्वेश्चन में, क्या गलत है पहले ये बताइए मुझे। दो सौ कितना लिखा हुआ है हिंदी में, दो सौ पच्चीस जोड़ना था, पांच और दो सात, नौ और सात सोलह, छह बाईस, तीन पच्चीस को पांच हासिल दो, कहाँ जोड़ना था? साढ़े पांच घंटे है। कैसे? एक मोटरसाइकिल 25 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, बहुत बढ़िया, और प्रत्येक घंटे के अंत में इसकी गति में सात किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि होती है, प्रत्येक घंटे के अंत में। तो अगर यहां 25 है तो अगले घंटे की शुरुआत में 32 हो जाएगी, फिर अगले 32 और सात जोड़ेंगे, 25 में सात जोड़ेंगे तो 32 होगा, 32 में सात जोड़ेंगे तो उनतालीस होगा, उनतालीस में सात जोड़ेंगे तो छियालीस होगा। सही तो है बच्चे, 255 है, नहीं 225 ही दिया हुआ है।
सर जो 225 आपकी है वो जोड़ करने पर 225, अच्छा दो, जोड़ करने पर 255 आ रहा है, हाँ ये हो सकता है। पाँच और दो सात, नौ और सात सोलह, छह बाईस, तीन पच्चीस को पांच हासिल दो, छह और दो आठ पांच तेरह चार सत्रह तीन बीस, बीस और तीन तेईस और दो पच्चीस, बिल्कुल सही है, 255 आ रहा है, ये तो फालतू हो रहा है। तो मामला यही हमें करना पड़ेगा। तिरपन पे कितना आ रहा है, तिरपन पे कितना आ रहा है मेरे दोस्त, पांच और दो सात, नौ और सात सोलह, छह बाईस, तीन पच्चीस को पांच हासिल दो, पांच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह तीन सत्रह, दो उन्नीस हो जाएगा। यानी कि अगले घंटे जो जाएगी वो 60 किलोमीटर जाएगी, लेकिन हमें जरूरत है केवल 30 किलोमीटर की। अगर 30 किलोमीटर और चल गई तो ये 225 किलोमीटर चले जाएगी। यानी अगला जो घंटा है वो पूरा नहीं चलाना है, केवल आधा घंटा चलाना है। सॉरी दोस्त, सॉरी, और बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपने बताया। हाँ सही है बिल्कुल, ग्यारह बटे दो इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, साढ़े पांच घंटे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बुक में क्या सॉल्यूशन है क्या नहीं है मुझे नहीं पता, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आप लोग बिल्कुल ठीक हैं दोस्त। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो यहां से आप लोग निकाल चुके हैं कि 12 बजे वो मिल रहे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 13, फटाफट मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 13 क्या कहता है। हाँ हाँ ठीक है भाई, गर्मी क्यों है इतनी है। हम्म चलिए फटाफट बताइए भाई, पता नहीं चला है 60 तक जाना है, वो हिट एंड ट्रायल से देखा है, जस्ट हमने जोड़ के देखा है। देखिए आगे, एक ट्रेन 18 सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है और प्लेटफॉर्म पर खड़ा एक आदमी 8 सेकंड में गुजरता है। यदि ट्रेन की लंबाई 100 मीटर है तो प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, ये आप लोगों से वो पूछना चाह रहा है, ठीक है। ध्यान से सुनिए, जब भी कोई ट्रेन, मेरे दोस्त, जब भी कोई ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करती है तो उसे पार करने में लगने वाला समय क्या होता है, वो होता है मेरे दोस्त ट्रेन की लंबाई, ट्रेन की लंबाई अपॉन ट्रेन की चाल। अगर कोई भी वस्तु किसी व्यक्ति को पार करती है या किसी पेड़ को पार करती है या किसी टावर को पार करती है या किसी ऐसी वस्तु को पार करती है जिसकी अपनी खुद की कोई लंबाई नहीं है, तो उसे पार करने में लगने वाला समय क्या होता है, वो होता है ट्रेन की लंबाई अपॉन ट्रेन की चाल होता है, ठीक है।
आइए क्वेश्चन पे। एक ट्रेन 18 सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है, बहुत अच्छी बात है, और प्लेटफॉर्म पर खड़ा एक आदमी 8 सेकंड में गुजरता है, यानी एक व्यक्ति को 8 सेकंड में पार करती है। दोस्त ध्यान से सुनना मेरी बात को कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। प्लेटफॉर्म पर खड़ा एक आदमी 8 सेकंड में गुजरता है तो ट्रेन की चाल कैसे निकालेंगे? चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। दूरी क्या होगी? ट्रेन की लंबाई, ट्रेन की लंबाई 100 मीटर दे रखी है, अपॉन चाल क्या होगी? ट्रेन की चाल क्या होगी बच्चे? 18 सेकंड में, 8 सेकंड में, चाल बराबर दूरी बटे समय, तो ये 8 सेकंड में उस व्यक्ति को पार करता है। तो आप कहेंगे 4 से काटेंगे 25 बार, 4 से काटेंगे 2 बार, यानी ट्रेन की चाल जो आ चुकी है वो 12.5 मीटर प्रति सेकंड आ चुकी है। कितनी आ चुकी है? 12.5 मीटर प्रति सेकंड आ चुकी है। यानी ट्रेन जो है मेरे दोस्त वो एक सेकंड में 12.5 मीटर चलती है। वही ट्रेन एक प्लेटफॉर्म को 18 सेकंड में पार करती है। अगर ट्रेन एक सेकंड में 12.5 जाती है तो 18 सेकंड में कितना गई होगी? तो आप कहेंगे 18 पंजे 90 को 0 हासिल 9, 18 दूनी 36 और 9 45 को 5 हासिल 4, 18 एकम 18 और 4 22 गई होगी। यानी जब वो प्लेटफॉर्म को पार कर रही होगी तो उसने जो दूरी तय की होगी वो 225 मीटर तय की होगी। जब 225 मीटर कौन सी दूरी होगी? उस ट्रेन की लंबाई होगी प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई होगी। भाई जब किसी प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो दूरी क्या होती है? दोनों चीजों की लंबाई। बच्चे ट्रेन की लंबाई उसने 100 दी है, ये प्लस का 100 है, इधर आके माइनस का 100 हो जाएगा, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी हो जाएगी? 125 मीटर हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ट्रेन की लंबाई, प्लेटफॉर्म की लंबाई 125 मीटर हो जाएगी। भाई स्क्रीन चला दो यार। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? सवाल का जवाब जो है वो 125 मीटर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चे क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 क्या कहता है, फटाफट से ध्यान से देखिए बच्चे, क्वेश्चन नंबर 14 का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। पढ़िए क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि विपरीत दिशाओं में चल रही दो ट्रेनें प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को क्रम से 25 सेकंड और 32 सेकंड में पार करती हैं। सबसे पहले तो बच्चा इस क्वेश्चन पे इंपॉर्टेंट मार्क करना, अगर अब पूछ लिया ना तो क्वेश्चन जो है उस टाइम पे प्रेशर होता है बच्चे, बहुत पेचीदा बन जाता है। ठीक है, देखिए थोड़ा सा, हाँ देखिए विपरीत दिशाओं में चल रही दो ट्रेनें, बच्चा एक ट्रेन तो ऐसे चल रही है और एक ट्रेन जो है वो ऐसे चल रही है। प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को क्रम से 25 सेकंड में पार करती है। बच्चा ये व्यक्ति है, इस ट्रेन की लंबाई L1 है, इस ट्रेन की चाल S1 है, इस ट्रेन की लंबाई L2 है, इस ट्रेन की चाल S2 है। ये वाली जो ट्रेन है इस व्यक्ति को मेरे दोस्त 25 सेकंड में पार करती है और ये वाली जो ट्रेन है इस व्यक्ति को कितनी देर में पार करती है, 32 सेकंड में पार करती है। यही तो क्वेश्चन ने दिया हुआ है।
उसने कहा है और वे एक दूसरे को 30 सेकंड में पार करती हैं, यानी जब ये दोनों ट्रेनें आपस में एक दूसरे को पार करती हैं, इसकी लंबाई L1 है, इसकी लंबाई L2 है, इसकी चाल S1 है, इसकी चाल S2 है, तो ये 30 सेकंड में पार करती हैं। क्वेश्चन की फिगर मैंने आप लोगों के सामने बना दी है। उसने कहा है तो बच्चे उनकी गति का अनुपात क्या हो जाएगा। बात को थोड़ा सा ध्यान से सुनना मेरे दोस्त। अगर मैं यहां से निकालता हूं तो यहां से क्या हो जाएगा बच्चे, आप लोग यहां से देखिए कि L1 की वैल्यू, दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय। चाल कितनी है 25, चाल कितनी है S1, समय कितना है 25, तो इसकी जो लंबाई हो जाएगी वो 25 S1 हो जाएगी। यहां से दूरी निकालता हूं, इस ट्रेन की लंबाई निकालता हूं, तो ये क्या हो जाएगा, चाल गुणा समय, यानी यहां जो हो जाएगी वो 32 S2 हो जाएगी। जब ये दोनों ट्रेनें आपस में एक दूसरे को पार करेंगी तो दोनों ट्रेनों की लंबाई अपॉन दोनों विपरीत दिशा में चल रही हैं, क्या दूरी बटे चाल जो होता है वो समय होता है, और समय जो है वो 30 सेकंड का दिया हुआ है। बस इस चीज को समझ लो कि ये चीज सही लिखी है गलत लिखी है, ये चीज समझ में आ गई है या नहीं आई है, बस इस चीज को समझ लो, आंसर अगली लाइन में आपके सामने हो जाएगा। ठीक है, बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना। L1 की वैल्यू कितनी है, 25 S1 हो जाएगी। L2 की वैल्यू कितनी है मेरे दोस्त, तो 32 S2 हो जाएगी। ठीक है, 32 क्या हो जाएगी, 32 S2 आप लोगों के सामने हो जाएगी। और यहां देखेंगे 30 की गुणा S1 में होगी, 30 S1 हो जाएगी, और यहां 30 की गुणा S2 में करेंगे ये 30 S2 हो जाएगी। क्वेश्चन हो चुका है। 32 में से 30 जाएंगे तो 2 S2 बचेगा, और यहां देखेंगे 30 में से 25 जाएंगे तो 5 S1 बचेगा। तो S1 upon S2 क्या हो जाएगा, दोनों की चाल का अनुपात क्या हो जाएगा, 2/5 हो जाएगा। यही बस वो आपसे पूछना चाह रहा था कि दोनों की चाल का अनुपात क्या होगा, तो आप कहेंगे दोनों की चाल का अनुपात जो है वो 2:5 हो जाएगा। आप क्या कहेंगे, दोनों की चाल का अनुपात जो है वो कितना हो जाएगा, वो 2/5 हो जाएगा। बात समझ में आ गई। एलिगेशन की आवश्यकता ही नहीं है, एलिगेशन की आवश्यकता ही नहीं है। अगर आप लोग लगा पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है बच्चे। बिल्कुल आसान तरीके से क्वेश्चन हो रहा है, बहुत आसान तरीके से हो रहा है। यहां लंबाई निकाल दो, चाल गुणा समय, ये लंबाई आ गई। यहां लंबाई निकाल दो, चाल गुणा समय, ये लंबाई आ गई। जब ये दोनों ट्रेनें एक दूसरे को पार करेंगी तो बच्चे दूरी बटे चाल होता है, दूरी दोनों ट्रेनों की दूरी जुड़ जाएगी, विपरीत दिशा में है तो दोनों की चाल जुड़ जाएगी। और समय कितना दे रखा है, 30 दे रखा है। L1 की जगह 25 S1 रख दिया, S2 की जगह 32 S2 रख दिया। S1 की गुणा 30 में होगी 30 S1, 30 की गुणा इसमें होगी 30 S2, 32 उधर जाएगा, 32 में से 30 जाएगा तो 2 S2 बचेगा, और 25 इधर आएगा, 30 में से 25 जाएगा तो 5 S1, S1 upon S2 क्या हो जाएगा, S1 upon S2 2/5 हो जाएगा। और ये ट्रिक ही है, ये ट्रिक ही है बच्चे, रटवाने का काम मेरा नहीं है, मेरा काम रटवाने का नहीं है दोस्त, ठीक है। अगर नहीं करना है तो आप अपनी मर्जी के मालिक हैं, आप इस पे क्रॉस लगा दें, बिल्कुल भी मत करिए, है ना, बिल्कुल भी मत करिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। एक आसान सा क्वेश्चन था, केवल दो स्टेप में सॉल्व हो रहा था। ये कहानी जो लिखी है केवल आप लोगों के लिए समझाने के लिए लिखी है, खुद से सॉल्व करना मजा आएगा, आराम से सॉल्व कर पाओगे। बताइए बताइए क्या होगा मेरे दोस्त इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। बताइए दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। भैया बहुत बहुत धन्यवाद सुमित कुमार, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं कैसे उतार पाऊंगा मेरे दोस्त इस एहसान को। बहुत अच्छी बात है यार, सीख लो, है ना। चलिए समझिए, एक रेलगाड़ी एक स्टेशन के प्लेटफॉर्म को 36 सेकंड में और प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को 20 सेकंड में पार करती है। दोस्त एक लाइन में इस क्वेश्चन को खत्म करेंगे, ध्यान से सुनिए। जब वो व्यक्ति को पार करती है तो उसे 20 सेकंड का समय लगता है। जब वो व्यक्ति को पार करती है तो उसे 20 सेकंड का समय लगता है, लेकिन जब वो प्लेटफॉर्म को पार करती है तो उसे 36 सेकंड का समय लगता है। यानी जब व्यक्ति को पार करती है तो 20 सेकंड का समय लगेगा, जब प्लेटफॉर्म को पार करती है तो 36 सेकंड का समय लगता है। तो बच्चे ये 16 सेकंड का जो समय फालतू लगा है ये किस वजह से लगा है? तो आप कहेंगे 16 सेकंड का जो ये समय फालतू लगा है ये इस वजह से लगा है क्योंकि पहले वो व्यक्ति को पार कर रही थी, अब वो प्लेटफॉर्म को पार कर रही है, तो केवल और केवल प्लेटफॉर्म की लंबाई जो है वो बढ़ गई है, इसी वजह से लगा है। अच्छा, ट्रेन की चाल कितनी दी हुई है? 72 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसे मीटर पर सेकंड में बना लेंगे। यानी चाल की गुणा अगर समय में कर दूं तो ट्रेन के द्वारा एक्स्ट्रा तय की गई दूरी ये हो जाएगी, तो 18 चौक 72 हो जाएगा, 16 पंजे 80 चौका 320, यानी इन 16 सेकंड में जो उसने दूरी तय की होगी वो 320 मीटर की दूरी तय की होगी। क्या ये प्लेटफॉर्म की लंबाई नहीं होगी? क्या ये प्लेटफॉर्म की लंबाई नहीं होगी? दोस्त मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझिए, थोड़ा सा सोचिए, इस सोच को थोड़ा सा डेवलप करिए, एक ही लाइन में आंसर आएगा। पहले वो किसी व्यक्ति को 20 सेकंड में पार करती थी, अब वो 36 सेकंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है। मैं जस्ट आप लोगों से यह पूछना चाह रहा हूं कि ये 20 सेकंड लगे, यहां 36 सेकंड लगे, तो ये 16 सेकंड में उस ट्रेन ने फालतू क्या किया, क्यों इसे 16 सेकंड फालतू लगे? तो आप कहेंगे क्योंकि पहले वो व्यक्ति को पार कर रही थी, अब वो एक प्लेटफॉर्म को पार कर रही है तो 16 सेकंड जो लगे वो प्लेटफॉर्म की लंबाई की वजह से लगे। मेरे दोस्त, इस चाल की गुणा 16 सेकंड में कर देना, आपके पास प्लेटफॉर्म की लंबाई आ जाएगी। ठीक है, ऐसे भी क्वेश्चन है, ऐसे भी क्वेश्चन है बच्चे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने यह कहा है एक समान गति से चलती हुई एक रेलगाड़ी 340 मीटर लंबे पुल को 36 सेकंड में पार करती है। बहुत खुशी की बात है कि वो 340 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 36 सेकंड में पार करती है, और जब 460 मीटर का प्लेटफॉर्म आता है तो उसे जो है बच्चे वो 38 सेकंड में पार करती है। मेरे दोस्त ये 38 सेकंड क्यों लगे, क्यों ये 2 सेकंड फालतू लगे? क्योंकि यहां प्लेटफॉर्म की लंबाई जो है वो 120 मीटर बढ़ चुकी है। यानी यहां से हमें समझ में आ चुका है कि ट्रेन जो है अगर 120 मीटर की लंबाई फालतू तय करानी है तो उसे समय जो लगेगा वो 2 सेकंड का लगेगा। यही तो बात हम लोगों के समझ में आई है भाई। यहां दूरी 340 मीटर थी, यहां 460 कर दी गई, लंबाई को 120 मीटर बढ़ा दिया गया है, तो समय भी कितना बढ़ गया, 2 सेकंड। कोई आपसे पूछे ये समय 2 सेकंड क्यों बढ़ा, तो आप कहेंगे जी लंबाई जो है वो 120 मीटर बढ़ गई है। तो क्या चाल बराबर दूरी बटे समय होता है? तो यहां से आप लोग कहेंगे 2 से काटोगे 60 बार कट जाएगा, उस ट्रेन की चाल जो आएगी वो 60 मीटर पर सेकंड आएगी। लेकिन सारे आंसर किलोमीटर प्रति घंटे में दिए हुए हैं, तो 18 बटे पांच से गुणा कर देना। 18 बटे पांच से गुणा करोगे, 5 से काटोगे 12 बार, बारह अट्ठे छियानवे को छह हासिल नौ, बारह एकम बारह और नौ इक्कीस हो जाएंगे। तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, 216 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। भाई साहब चला दो इसे, ये चलिए जी, तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, 216 किलोमीटर प्रति घंटा इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, किसी को भेज दे इस स्टूडियो। क्वेश्चन नंबर 17 आप लोगों के सामने है, आराम से क्वेश्चन पढ़िए और सवाल का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब, क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है एक समान गति से चलती हुई एक रेलगाड़ी 243 मीटर लंबे पुल को 30 सेकंड में और 343 मीटर लंबे पुल को 36 सेकंड में। भाई क्या बवाल है, क्या बवाल है? अभी तो ऐसे दो क्वेश्चन करके आए हैं कि 243 मीटर लंबे पुल को 30 सेकंड में और 343 मीटर लंबे पुल को कितने सेकंड में? 36 सेकंड में पार करती है। मेरे दोस्त, ये छह सेकंड का समय क्यों बढ़ा? तो आप कहेंगे, भाई साहब, लंबाई भी तो बढ़ाई है। कितने मीटर लंबाई बढ़ाई है? 100 मीटर। तो समय कितना फालतू लगता है? छह सेकंड। और अगर दूरी को समय से डिवाइड करोगे तो चाल निकल के आ जाएगी। चाल आप लोगों को किलोमीटर प्रति घंटा में चाहिए तो अट्ठारह बटे पांच से गुणा करना होगा। छह से काटोगे तीन बार कटेगा, पांच से काटोगे बीस बार कटेगा। सवाल का जवाब जो आएगा वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लाइक करने की बिल्कुल आवश्यकता है नहीं मेरे दोस्त, लाइक से भारी दिक्कत हो सकती है, भारी समस्या हो सकती है, बहुत बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा अगर आपने क्लास को लाइक कर दिया। फटाफट बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर आप लोगों के सामने 18 आप लोगों के सामने है। एक व्यक्ति 1600 मीटर लंबी सड़क को चार मिनट में पार करता है। भाई क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? चाल बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटे समय। दूरी कितनी है? 1600 मीटर है। और समय कितना दिया हुआ है? चार मिनट दिए हुए हैं। पहले सेकंड में बदलिए, एक मिनट में साठ सेकंड होती है तो चार मिनट में कितनी सेकंड हो जाएंगी? इतनी। उसने कहा है आंसर किलोमीटर प्रति घंटे में चाहिए, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना है तो आप लोगों को अट्ठारह बटे पांच से गुणा करना होगा, अट्ठारह बटे पांच से गुणा करना होगा। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा? जीरो से जीरो कट जाएगी। यहां से देखेंगे आप लोग, छह से काटेंगे तीन बार कटेगा, पांच से काटेंगे तो पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, तो आंसर चौबीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जवाब।
चलिए क्वेश्चन नंबर 19 आप लोगों के सामने है। ये रहा बच्चे क्वेश्चन नंबर 19। एक बार क्वेश्चन को पढ़ेंगे। एक 725 मीटर लंबी ट्रेन 48 सेकंड में 235 मीटर लंबी सुरंग को पार करती है, तो ट्रेन की गति ज्ञात कीजिए, ट्रेन की गति क्या होगी। दोस्त आसान सा क्वेश्चन है। अगर ट्रेन की गति पूछ रहा है, चाल पूछना चाह रहा है, तो दोनों ट्रेनों की लंबाई, पहली ट्रेन की लंबाई 725 मीटर है, दूसरी ट्रेन की लंबाई 235 मीटर है, अपॉन चल कौन सी ट्रेन रही है उसकी चाल कितनी है। अच्छा चाल पूछ रहा है तो दूरी बट्टे समय, समय कितना है 48 सेकंड आप लोगों को दिया हुआ है। आप लोग देखिए 725 और 35, 725 और 5 730 और 30 760 और बच्चे 200 960 हो जाएगा, और यहाँ 48 दिया हुआ है। किलोमीटर प्रति घंटे में है तो 18 बट्टे पांच से गुणा कर दीजिए। 48 से काटोगे 20 बार कटेगा, 5 से काटोगे 4 बार कटेगा, 18 चौक 72 हो जाएगा। यानी क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का जवाब दोस्त 72 हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 आप लोगों की सेवा में है। फटाफट मुझे बताइएगा क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। दोस्त 16/11/2021 में आप लोगों से पूछा गया है, आप लोगों से उस लेवल का नहीं पूछा जाएगा जिस लेवल का आप लोग उम्मीद करके चल रहे हैं। एक घंटे का पेपर है दोस्त, बहुत आसान चीजें पूछी जाएंगी। बस इसको, इस मन को ना थोड़ा सा शांत कर लेना, थोड़ा सा पेशेंस रख लेना। अगर इस मन को शांत कर लिया ना दोस्त, मेरे दोस्त, तो आप कहीं भी मार नहीं खाएंगे। लेकिन अगर आप लोग हड़बड़ाए ना कि चीजें हम लोगों से नहीं कवर हो पा रही हैं, तो दोस्त फिर तो दिक्कत समस्या भारी आएगी। हड़बड़ाना नहीं है, चीजें बहुत सही दिशा में जा रही हैं। आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ाई की है, 2-3 महीने आप लोगों ने लग के मेहनत की है। रिजल्ट किसको मिलेगा? रिजल्ट उसको थोड़ी ना मिलेगा जिसने पढ़ाई नहीं की है, रिजल्ट भी आप ही को मिलेगा, तो दिक्कत नहीं लेनी है। एक वायुयान की गति 120 किलोमीटर प्रति मिनट है। 120 किलोमीटर जो है वो प्रति मिनट आप लोगों को दी हुई है। आप लोगों से आंसर मिनट प्रति सेकंड चाहता है, मिनट प्रति सेकंड नहीं होगा, ये मीटर प्रति सेकंड होगा, ये मीटर प्रति सेकंड होगा। तो इसे मीटर बनाने के लिए दोस्त हम लोग क्या कहेंगे, एक किलोमीटर की जगह मैं हजार मीटर लिख सकता हूं। यहां मिनट लिखा हुआ है, यहां सेकंड में लिख सकता हूं। 60 से काटूंगा दो बार कटेगा, यानी ये क्या हो जाएगा, 2000 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, 2000 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं दोस्त। 21वां क्वेश्चन आप लोगों के सामने है।
फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 21 आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन ने क्या कहा है, एक कार अपनी यात्रा के पहले 41 किलोमीटर को 45 मिनट में तय करती है। दोस्त 41 किलोमीटर की यात्रा को 41 किलोमीटर की यात्रा को कितने समय में तय करती है? तो आप कहेंगे 45 मिनट में तय करती है। शेष 23 किलोमीटर की दूरी को, जो शेष 23 किलोमीटर की दूरी बची है उसे 35 मिनट में तय करती है, तो उसकी औसत चाल पूछी है। औसत चाल का मैं आप लोगों को बता के आया हूं कि औसत चाल बराबर क्या होता है, कुल दूरी बटे कुल समय होता है। क्या होता है? कुल दूरी बटे कुल समय। कुल दूरी कितनी है? पहली दूरी 41 किलोमीटर दी हुई है, दूसरी दूरी आप लोगों को क्या दी हुई है, 23 किलोमीटर दी हुई है। और अगर मैं कुल समय आप लोगों से पूछूं तो पहला समय 45 मिनट है और दूसरा समय है 35 मिनट। 45 और 35 जो है वो कितने हो जाएंगे, 80 मिनट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 80 मिनट हो जाएगा। मीटर पर सेकंड में बतानी है। 41 और 23 कितना हो जाएगा, 64 हो जाएगा। और अगर मैं किलोमीटर को मीटर में बनाऊंगा तो 1000 की गुणा करूंगा और इसको सेकंड में बनाऊंगा तो दोस्त 60 की गुणा करूंगा, ये सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा। आप लोग 80 से काटेंगे जीरो कट गया, 8 से काटेंगे तो 800 बार कटेगा, इस जीरो से इस जीरो, दो से काटेंगे 40 बार, दो से काटेंगे 3 बार। 40 बटे तीन का मतलब ही तेरह सही एक बटे तीन होता है। क्या हो जाएगा, तेरह कितना हो जाएगा बच्चे, चालीस बटे तीन का मतलब ही तेरह बटे तीन मीटर पर सेकंड होता है। ये बात आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। ठीक है दोस्त, औसत चाल का फॉर्मूला याद रखेंगे, कुल दूरी बटे कुल समय। कुल दूरी भी आप लोगों को दी हुई है, कुल समय भी आप लोगों को दिया हुआ है, जस्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने की आवश्यकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 आप लोगों के सामने है, फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। नाग देवता बाद में बताऊंगा <laughs> नाग देवता बाद में बताऊंगा। ठीक है, यदि राधा 26 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ती है तो उसे 1950 मीटर की दूरी तय करने में कितने मिनट लगेंगे, ये आप लोगों से पूछना चाह रहा है, ये आप लोगों से पूछना चाह रहा है। तो मेरे दोस्त समय वो आप लोगों से पूछना चाह रहा है, तो समय बराबर क्या होता है, कुल दूरी बटे कुल समय होता है। समय बराबर बचे दूरी बटे चाल होता है। दूरी कितनी है, 1950 मीटर है, और चाल कितनी दी हुई है, 26 किलोमीटर प्रति घंटा। इसकी गुणा पांच बटे अट्ठारह में कर देंगे तो ये मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा, मीटर से मीटर कट जाएगा। आंसर जो आएगा वो सेकंड में आएगा। आंसर किस में आएगा, सेकंड में। लेकिन वो कह रहा है कितने मिनट लगेंगे, यानी वो आंसर मिनट में चाहता है।
अगर सेकंड को मिनट बनाना चाहते हो 60 से गुणा कर देना, यही सेकंड किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, यही सेकंड जो है आप लोगों की मिनट में कन्वर्ट हो जाएगी। काटा पिट्टी मचाओ, तेरह एकम तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, जीरो हो गया, तेरह दूनी छब्बीस, पांच दूनी दस से एक जीरो कट गई। यहां से देखेंगे पंद्रह चौका साठ होगा, दो से काटेंगे दो नाम अठारह, दो दूनी चार होगा, साढ़े चार मिनट इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। सवाल का जवाब कितना हो जाएगा, साढ़े चार मिनट इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Option number B is the correct answer. Question number तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर तेईस आप लोगों के सामने है दोस्त, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। पांच से गुणा क्यों किया है मेरे दोस्त, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदला है, ठीक है। दो स्टेशन ए और बी के बीच की दूरी 700 किलोमीटर है। भाई जैसा वो कह रहा है ना ठीक वैसा ही एक बार कर दो। ए और बी दो स्टेशन आप लोगों को दिए हुए हैं, दोनों के बीच की दूरी जो है वो 700 किलोमीटर आप लोगों को दी हुई है। एक ट्रेन 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ए की बी, ए से बी की यात्रा करती है, 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से ए से बी की यात्रा करती है और 65 किलोमीटर प्रति घंटे की समान गति के साथ वापस ए पर लौटती है। भाई क्या क्वेश्चन दे रखा है, क्या क्वेश्चन दे रखा है। गई तो है 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से और वापस जो आई है वो 65 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आई है, ठीक है। तो उसने कहा है भाई साहब औसत गति पूछा है, तो इसकी जरूरत क्या थी, इसकी जरूरत क्या थी। एक वस्तु ए से बी पे गई है और बी से ए पे वापस आई है, तो दोनों केस में समान दूरी तय करी है। अगर दोनों केस में समान दूरी तय करी है तो मेरे दोस्त समान दूरी तय करती है तो बच्चा औसत चाल का फॉर्मूला मैंने आपको शुरुआत में बताया था, क्या औसत चाल का फॉर्मूला ये होता था बच्चे। अब आप देखेंगे यहां से देखेंगे टू इंटू पहली गति कितनी अस्सी है, दूसरी गति कितनी पैंसठ है और दोनों का योग कितना अस्सी और पैंसठ जो है वो एक सौ पैंतालीस आप लोगों का हो जाएगा। बस सॉल्व करने की जरूरत है, सॉल्व करने की जरूरत है मेरे दोस्त। पांच से काटेंगे, पांच से तेरह बार कटेगा, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, पांच नाम पैंतालीस होगा मेरे दोस्त। यहां से कुछ नहीं कटेगा, काटा पीटी कर लो। तेरह अट्ठे एक सौ चार दूनी कितना हो जाएगा, दो सौ आठ हो जाएगा, दो हजार अस्सी बटे उनतीस हो जाएगा, ठीक है। यहां से देखेंगे बच्चे उनतीस निम्मा, उनतीस अट्ठे नौ अट्ठे बहत्तर को दो, हाँ उनतीस सत्ते नौ सत्ते तिरसठ को तीन हासिल लगे, छह सात बार कटेगा बच्चे, उनतीस सत्ते जो होते हैं वो 203 होते हैं, नौ सत्ते तिरसठ को तीन हासिल छह, सात दूनी चौदह और छह बीस हो जाएगा, ठीक है। तो 203 50 बच गया, उनतीस एकम उनतीस होता है, कितना बचेगा? तीस, इक्कीस बच जाएगा, इक्कीस बच जाएगा, 210 हो गया, यहाँ इकहत्तर पॉइंट सात इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number B is the correct answer. क्या हो जाएगा बच्चे? ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं दोस्त, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 आप लोगों के सामने है, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और जवाब दीजिए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 24 आप लोगों के समय सामने है। एक दो सौ तिरपन मीटर लंबी ट्रेन 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है। एक पुल को पार करने में 42 सेकंड का समय लेती है। दोस्त ये देख लो, ये देख लो कि वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, घंटे से चल रही है, पहले इसे मीटर पर सेकंड बना लो, पांच बटे अट्ठारह की गुणा कर दो। अगर चाल की गुणा समय में कर दोगे तो आपके सामने दोनों चीजों की लंबाई निकल के आ जाएगी। आप लोग क्या देखोगे, यहां से देखो छह सत्ते बयालीस होते हैं, छह तिया अट्ठारह होते हैं, तीन से काटोगे बीस बार कटेगा, बीस पंजे सौ सत्ते सात सौ, यानी ट्रेन की लंबाई और उस पुल की लंबाई या प्लेटफॉर्म की लंबाई जो आएगी वो सात सौ आएगी। आएगी या नहीं भाई? पुल को कितनी देर में पार करती है? बयालीस सेकंड में। तो एक सेकंड में इतना जाती है, अगर चाल की गुणा समय में कर देंगे तो दोनों चीजों की लंबाई निकल के आ जाएगी, ट्रेन की भी और उस पुल की भी जिसको पार कर रही है। उसने कहा ट्रेन की लंबाई दो सौ तिरपन है, ट्रेन की लंबाई जो है वो दो सौ तिरपन है, तो पुल की लंबाई जो है यहां से आप लोग आसानी से निकाल लेंगे। प्लस का दो सौ तिरपन इधर आके माइनस का दो सौ तिरपन हो जाएगा। तिरपन और सात साठ और सैंतालीस तीन सौ, तीन सौ और चार सौ, चार सौ सैंतालीस इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। यानी कि पुल की लंबाई कितनी निकल के आ जाएगी मेरे दोस्त? पुल की लंबाई जो है वो चार सौ सैंतालीस निकल के आ जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ जाएं दोस्त, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 आप लोगों की सेवा में हाजिर है। फटाफट मुझे बताइएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। दिखाना भाई, ये ऊपर गुस्सा नसी क्यों हो रही है? वॉइस ना आ रही गुरुदेव। हम्म, अरे भैया उस फोन की आवाज को थोड़ा सा बढ़ा ले मेरे दोस्त, मेरे दोस्त उस फोन की आवाज को बढ़ा ले।
पूरी दुनिया को वॉइस आ रही है और बस तुम्हें छोड़ के। एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करता है और 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से लौटता है। तो आप लोग जानते हैं जब दो बराबर दूरी अलग-अलग चाल से तय की जाती है तो पूरी यात्रा की चाल two S one into S two upon S one plus S two हो जाती है। यहां से देखेंगे ये कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, two into sixty into forty, साठ और चालीस कितना हो जाएंगे, सौ हो जाएंगे। तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, छह चौक चौबीस दूनी अड़तालीस हो जाएगा। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। अभी मैं इसमें इंपॉर्टेंट भी बताऊंगा कि अगर कुछ भी ना करें तो इन चीजों को जरूर कर लेना, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है, फटाफट मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर 26 का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। स्लो कर दिया, बताइए क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। चलिए अभी कमी है इन लाल मुंह के बनाने की, अभी और बनाओ, टेढ़े मेढ़े मुंह और बनाओ। बच्चे कभी कभी भगवान सुन लेता है, तो ये जो टेढ़े मेढ़े मुंह बनाते हो ना, तो कभी कभी भगवान सुन भी लेता है कि यार इसकी तो आदत पड़ गई है टेढ़े मुंह बनाने की, क्यों ना एक बार <laughs> समझ रहे हो ना बात को। तो ये टेढ़े पेढ़े मुंह मत बना के भेजा करो, ये इमोजी सही नहीं है। बहुत सारी इमोजी हैं जो भेजने लायक हैं। एक व्यक्ति अपने घर से चार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने कार्यालय जाता है और दो किलोमीटर प्रति घंटे की गति से लौटता है। यदि उसे जाने और आने में छह घंटे लगते हैं तो उसके घर से कार्यालय के बीच की दूरी क्या है। मेरे दोस्त ध्यान से सुनना, ये घर आप लोगों का है, ये कार्यालय आप लोगों का है। अगर मैं आपसे कहूं कोई व्यक्ति गया तो चार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से था, आया वो दो किलोमीटर प्रति घंटे की गति से है, तो औसत चाल क्या रही होगी? तो आप कहेंगे two S one into S two upon S one plus S two ये रही होगी। अगर औसत चाल जो है वे वो ये रही है, अगर औसत चाल की गुणा औसत चाल की गुणा कुल समय में कर दी जाए, कुल समय में कर दी जाए तो क्या आप कहेंगे कुल दूरी जो है वो 16 किलोमीटर निकल के आ जाएगी। अगर औसत चाल की गुणा कुल समय में कर दी जाए तो आप लोगों के समझ में आ जाएगी क्या ये टोटल दूरी निकल के आ जाएगी। अगर हमने पूरी यात्रा की औसत चाल निकाली है और उसमें पूरी यात्रा की गुणा करी है तो पूरी यात्रा का ही समय आया होगा। लेकिन उसने कहा है केवल एक तरफ का दूरी बतानी है, घर से कार्यालय की दूरी बतानी है, तो इस दूरी को मेरे दोस्त आठ आधी कर देना, घर से कार्यालय की दूरी आठ किलोमीटर आ जाएगी। अगर टोटल दूरी पूछता है घर से कार्यालय गया और कार्यालय से घर आया तो मेरे दोस्त सोलह किलोमीटर हो जाएगी। ऊपर करना, ऊपर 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 थोड़ा सा, हाँ हाँ बस ये, चलो ठीक। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, आठ किलोमीटर हो जाएगा। और अगर टोटल दूरी आप लोगों से पूछा होता, टोटल दूरी आप लोगों से पूछा होता तो जवाब जो है वो सोलह होता। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आप लोगों की सेवा में हाजिर है। फटाफट से मुझे बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आप लोगों के सामने है। ठीक है, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करने वाली एक ट्रेन बारह सेकंड में एक घर को पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई, ट्रेन की लंबाई निकालनी है बच्चे, चाल गुणा समय। चाल कितनी है, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो मीटर पर सेकंड में बनाने के लिए पांच बटे अट्ठारह से गुणा कर देंगे। अगर चाल की गुणा समय में कर दोगे तो आपके सामने ट्रेन की लंबाई निकल के आ जाएगी। सेकंड से सेकंड उड़ जाएगा, छह दूनी बारह होगा, छह तिया अट्ठारह होगा, तीन से काटेंगे पंद्रह बार, पंद्रह पंजे पिछहत्तर दूनी डेढ़ सौ आ जाएगी। अगर ट्रेन की लंबाई पूछी जाती है तो डेढ़ सौ मीटर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आप लोगों से कहता क्या है, फटाफट बताइए बच्चा, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। संदीप भैया ठीक है, मंडे से वो क्लास ले रहे होंगे बच्चे, बहुत बढ़िया। जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाली दो सौ तैंतीस मीटर लंबी तैंतालीस मीटर लंबी ट्रेन सुरंग को पार करने में बयालीस सेकंड का समय लेती है। भाई किस गति से चलती है, तो आप कहेंगे साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, तो मीटर पर सेकंड में बनाने के लिए उसे पांच बटे अट्ठारह से गुणा करना होगा। अगर मैं कहूं कि चाल की गुणा समय में कर दूं तो आपके पास दूरी निकल के आ जाएगी। तो आप कहेंगे छह सत्ते बयालीस, छह तिया अट्ठारह, तीन से काटेंगे बीस बार, बीस पंजे सौ सत्ते सात सौ। अगर मैं पूछूं ये दूरी किसकी निकल के आई होगी, तो आप कहेंगे ट्रेन जिसको पार कर रही होगी, ट्रेन की और उसकी लंबाई। तो ट्रेन की लंबाई एल मान ली, सुरंग की लंबाई एस मान ली। तो ट्रेन की लंबाई कितनी है, दो सौ तैंतालीस है, ये क्वेश्चन तो कर चुके हैं। तो सुरंग की लंबाई कितनी हो जाएगी, चार सौ सैंतालीस आया था, चार सौ दो सौ तैंतालीस इधर आके माइनस का हो जाएगा, दस में से तीन गया सात, नौ में से चार गया पांच और छह में से दो गया तो चार, चार सौ सत्तावन आ जाएगा। उसमें जो आंसर आया था वो चार सौ सैंतालीस आया था, इसमें जो आंसर आया है वो चार सौ सत्तावन आया है, लगभग लगभग सेम है बच्चे। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर उनतीस आप लोगों की सेवा में हाजिर है, फटाफट मुझे बताइए, थोड़ा सा गर्म पानी ले आना। क्वेश्चन नंबर उनतीस आप लोगों के सामने है, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर उनतीस, एक बार देखेंगे बच्चे और बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब।
देखेंगे दोस्त, एक ट्रेन की गति 80 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी एक घंटे में कितना किलोमीटर जाती है? 80 किलोमीटर जाती है। इसके द्वारा सुबह दस बज के बीस मिनट से दोपहर एक बज के पचास मिनट तक तय की गई दूरी कितनी होगी? तो आप लोग पहले ये बताइए कि दस बज के बीस मिनट से और एक बज के पचास मिनट तक का समय कितना होगा। दस बीस से ग्यारह बीस, बारह बीस, एक बीस, एक बीस, तीन घंटे हो गए, और एक बीस से एक पचास आधा घंटा हो गया। तो यानी कि तीन घंटे तीस मिनट का समय है, यानी साढ़े तीन घंटे समय लिखा हुआ है, साढ़े तीन घंटे का समय लिखा हुआ है। आपसे दूरी पूछना चाह रहा है तो दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। चाल कितनी है? 80 किलोमीटर जाती है एक घंटे में, तो बच्चा साढ़े तीन घंटे में कितना जाएगी, यानी सात बटे दो घंटे में कितना जाएगी। घंटे से घंटे उड़ जाएगा, दो से चालीस बार उड़ जाएगा। सवाल का जवाब जो है वो 280 किलोमीटर आ जाएगा। सवाल का जवाब जो है वो कितना आ जाएगा, तो आप लोग कहेंगे 280 किलोमीटर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 आप लोगों के सामने है। क्या कहता है भाई क्वेश्चन नंबर 30, एक बार बच्चे मुझे बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 30 आप लोगों के सामने है, ठीक है भाई। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। कंपाउंड इंटरेस्ट बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है तो जो चीज समझ में नहीं आ रही है करनी क्यों है? एक क्वेश्चन छूट भी जाएगा तो क्यों दिक्कत ले रहे हो? जो चीज अब इस मोमेंट में, पहले तो कोशिश करो, कोशिश करो, एक बार वीडियो देखो, जिस भी टीचर का समझ में आ रहा है उससे पढ़ो एक बार, आएगा। ऐसा थोड़ी ना है कि ये चैप्टर समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर लास्ट में ये कहता है कि नहीं समझ में आऊंगा भाई तो छोड़ दो, बाहर में जाने दो, नहीं करूंगा तुझे मैं, मैं 19 क्वेश्चन करके ही सिलेक्शन लेके दिखाऊंगा, बस ये सोचना है। फिर समझिए बात को। एक ट्रेन 90 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी को तय करने में 50 मिनट का समय लेती है। 90 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी को तय करने में कितने मिनट का समय लेती है? 50 मिनट का समय लेती है, ठीक है। यदि गति में इतने की वृद्धि हो जाए तो दूरी के दो सही चार बटे पांच गुना को तय करने में कितना समय लगेगा? पहले दूरी निकाल लो। अगर बच्चे मैं चाल की गुणा समय में कर देता हूं, चाल 90 दी हुई है, समय में कर देता हूं, यहां से समझिए इसे किलोमीटर ही रहने दीजिए, नब्बे किलोमीटर ही रहने दीजिए, इस घंटे की जगह साठ मिनट लिख दीजिए और चाल की गुणा अगर आप समय में करेंगे तो दूरी निकल के आ जाएगी। मिनट से मिनट कट गई, जीरो से जीरो कट गई, छह से काटोगे पंद्रह बार, यानी टोटल दूरी जो है वो पिछहत्तर किलोमीटर निकल के आ जाएगी। ठीक है, उसने ये कहा है मेरे दोस्त कि अगर गति में तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट की वृद्धि कर दी जाए, क्या तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का मतलब एक बटे तीन की वृद्धि होती है, और एक बटे तीन की वृद्धि का मतलब अगर तीस की वृद्धि कर दूंगा तो क्या नई गति जो है वो एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी? क्या नई गति एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी? बहुत बढ़िया। उसने कहा है दूरी इतने गुणा कर दी जाए, दूरी पिछहत्तर किलोमीटर थी, अब कितने गुणा कर दी बच्चे? पांच दूनी दस और चार चौदह बटे पांच गुणा कर दी, पांच से काटा पंद्रह बार, पंद्रह चौका साठ को जीरो, क्या वो दो सौ दस किलोमीटर की दूरी तय कराना चाह रहा है? तो वो आपसे कह रहा है कितना समय लगेगा। समय बराबर दूरी बटे चाल होता है, दूरी दो सौ दस किलोमीटर की है और चाल एक सौ बीस किलोमीटर की है, तीन सत्ते इक्कीस, तीन चौक बारह होगा, चार एकम चार और तीन सात हो जाएगा। अगर घंटे में दिया हुआ है तो एक सही तीन बटे चार घंटे होंगे, और बच्चा अगर मिनट में बनाना है तो साठ की गुणा कर देना, एक घंटा पैंतालीस मिनट का समय लगेगा। कितना समय लगेगा? तो आप लोगों का जवाब होगा एक घंटा पैंतालीस मिनट का समय लगेगा। ये जो आप लोग एक घंटा बीस मिनट बता रहे थे बिल्कुल गलत जवाब था। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वो एक घंटा एक घंटा पैंतालीस मिनट इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है, option number D is the correct answer. ठीक है बच्चे, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। लग जाए एक बार, तीस क्वेश्चन हो चुके हैं, लग जाए एक बार अंगूठा, अंगूठा लग जाए बच्चे एक बार, एक बार लाइक के बटन पे अंगूठा लग जाए तो काम पैंतीस हो जाए। क्या ये लाइक का आंकड़ा पहुंचा सकते हो पिचासी सौ के पार? नौ सौ का टारगेट दिया, नौ सौ, एक सौ बीस कहां से लाई ये एक सौ बीस? बच्चा पहले की चाल में तैतीस सही एक बटे तीन परसेंट की वृद्धि कर दी, एक बटे तीन की वृद्धि का मतलब है तीस बढ़ा दी, तीस बढ़ाने का मतलब एक सौ बीस होता है। ठीक है, गुड नाइट बेटा, गुड नाइट, गुड नाइट। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। पिचासी सौ एक बार, एक बार और अंगूठा लग जाए। ठीक है, चलिए मेरे दोस्त, उल्टा अंगूठा नहीं भाई, उल्टा अंगूठा दिक्कत कर देता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस।
फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या होगा मेरे दोस्त इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब क्या होगा बच्चे? ध्यान से सुनिए। एक लड़की अपनी सामान्य गति के तीन पांचवें गति से चलकर अपने कार्यस्थल पर एक घंटा तीस मिनट देरी से पहुंचती है। अगर मैं आपसे चाल का रेशो पूछता हूं, स्पीड का रेशो पूछता हूं, तीन बटे पांच हिस्से, तीन बटे पांच चाल से चलकर, यानी अगर वो पहले पांच से चलती थी तो अब वो तीन से चलेगी। अगर चाल का अनुपात पांच तीन है तो मेरे दोस्त समय का अनुपात क्या हो जाएगा? समय का अनुपात जो है वो तीन पांच हो जाएगा। अब उसने कहा है एक घंटा तीस मिनट देरी से पहुंचती है, तो मेरे हिसाब से कितनी देरी से पहुंच रही है? दो यूनिट देरी से पहुंच रही है। और एक घंटा तीस मिनट का मतलब होता है नब्बे मिनट, तो एक बराबर किसके हो जाएगा? पैंतालीस के हो जाएगा। तो उसकी यात्रा का सामान्य समय क्या है, यानी वो तीन पार्ट की वैल्यू पूछनी चाह रही है। एक बराबर पैंतालीस तो तीन बराबर एक सौ पैंतीस मिनट हो जाएगा। और 135 मिनट का मतलब क्या होता है? 60 मिनट का एक घंटा, 60 मिनट का एक घंटा और ये 15 मिनट, यही तो 135 मिनट होता है। तो दो घंटे 15 मिनट का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ चलते हैं। क्या कहता है भाई साहब बत्तीसवां क्वेश्चन, पढ़ेंगे एक बार क्वेश्चन को और जवाब देंगे कि क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। हाँ एक बार ऊपर करो भाई। <laughs> चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है? ट्रेन ए एक बिजली के खंभे को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 15 सेकंड में पार करती है। बिजली के खंभे को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, 60 किलोमीटर प्रति घंटा, मीटर पर सेकंड बना लो। अगर चाल की गुणा जो है वो समय में कर दोगे, समय में कर दोगे छह तिया अट्ठारह, छह ढाई साठ हो जाएगा और तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा। तो क्या ट्रेन की लंबाई ढाई सौ मीटर आ जाएगी? क्या ट्रेन की लंबाई जो है वो ढाई सौ मीटर आ जाएगी? अब देखिए बच्चे आगे वो क्या कहना चाह रहा है। उसने कहा यह विपरीत दिशा में चलती है, ट्रेन बी को 48 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 19 सेकंड में पार करती है। बच्चे इस ट्रेन की चाल कितनी है? 60 है। एक विपरीत दिशा की ट्रेन क्या है बच्चे? उसकी चाल है 48 है। तो दोनों विपरीत दिशा में है तो दोनों की चालों का योग 108 किलोमीटर प्रति घंटा, मीटर पर सेकंड बनाएंगे तो ये हो जाएगी। और चाल की गुणा समय में कर देंगे तो अठारह छिक्का 108 होते हैं, छह पंजे तीस, क्या दोनों ट्रेनों की लंबाई 570 आ जाएगी?
क्या दोनों ट्रेनों की लंबाई जो है वो 570 आ जाएगी? इस बार दोनों ट्रेनें पार कर रही हैं। अब उसने कहा है पहली ट्रेन की लंबाई 250 मीटर थी तो दूसरी ट्रेन की लंबाई क्या हो जाएगी मेरे दोस्त? क्या दूसरी ट्रेन की लंबाई 320 हो जाएगी? बस वही आपसे पूछना चाह रहा है, ट्रेन बी की लंबाई क्या होगी? तो मेरे दोस्त जवाब हो जाएगा 320 मीटर हो जाएगी। ठीक है, चलिएगा क्वेश्चन नंबर 33 की तरफ चलते हैं मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर 33 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 33 क्या कहता है, फटाफट मुझे बताएंगे कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। बताइए बच्चे, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। टोटल क्वेश्चन है 69, टोटल क्वेश्चन 69 है। आज हम 40 क्वेश्चन करेंगे, आज हम 40 क्वेश्चन करेंगे, बाकी के 30 क्वेश्चन कल की क्लास में होंगे। ठीक है, समझिए, 5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाले छात्र को 50 मिनट लगे, लेकिन स्कूल समय पर स्कूल पहुंचने के लिए निर्धारित समय से 10 मिनट देरी से स्कूल पहुंचे छात्र की गति कितनी हो। क्या कहानी सी दे रखी है भाई, कुछ पल्ले पड़ी है बात, कहानी सी भर दी है, मतलब कहीं तुकी नहीं बैठ रही है, कहां क्या करना है। समझिए मेरे दोस्त मेरी बात को। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है कि 5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाले छात्र को 50 मिनट लगे। पहले इसका हिसाब किताब निकाल लें। चाल कितनी है? 5 किलोमीटर प्रति घंटा, 5 किलोमीटर प्रति घंटा। घंटे की जगह मिनट लिख दो, मिनट की जगह घंटे की जगह मैंने 60 मिनट लिख दिया। अगर चाल की गुणा मैं समय में कर दूं, चाल की गुणा मैं समय में कर दूं मेरे दोस्त, 0 से 0 कट जाएगा। क्या दूरी जो निकल के आ जाएगी वो 25/6 किलोमीटर निकल के आ जाएगी। बहुत खुशी की बात है जी। लेकिन स्कूल समय पर स्कूल पहुंचने के लिए निर्धारित समय से 10 मिनट देरी से पहुंचा, यानी 10 मिनट देरी से पहुंचता है तो स्कूल पहुंचने का सही समय जो है वो 40 मिनट है। स्कूल पहुंचने का सही समय जो है वो 40 मिनट है। तो स्कूल पहुंचने का देखो 50 मिनट में जब वो पहुंचता है तो 10 मिनट लेट हो जाता है। तो अगर वो सही समय पर पहुंचना चाहता है तो क्या उसे बच्चा 40 मिनट में पहुंचना होगा? तो उसने कहा है गति कितनी होनी चाहिए। तो बच्चा दूरी को अगर मैं समय से विभाजित कर दूं, दूरी को अगर समय से विभाजित कर दूं तो चाल निकल के आ जाएगी। बच्चे आंसर किलोमीटर प्रति घंटा में है, इस मिनट को घंटे बनाएंगे तो 60 से डिवाइड करना होगा। अगर 60 से डिवाइड करना होगा तो इसका डिवाइड मेरे दोस्त ऊपर हो जाएगा। ठीक है, काटा पीटी मचाओ, 0 से 0 उड़ाओ, 6 से 6 उड़ाओ, 25/4 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 40 कहां से आया? कौन सा 40? ये वाला 40, ये वाला 40 कहां से आया? बात तो ठीक है मेरे दोस्त, अगर मैं आपसे ये कहता हूं, पहले अगर मैं किसी दूरी को 50 मिनट में तय करता हूं और 10 मिनट लेट हो जाता हूं, तो क्या मेरा सही समय जो है वो 40 मिनट रहा होगा? और वो मुझसे पूछ रहा है अगर सही समय पर पहुंचना चाहता हूं तो मेरी चाल क्या होनी चाहिए? तो दूरी बटे समय ही चाल होता है। सही समय 40 मिनट है और दूरी आप लोग ऊपर निकाल चुके हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 34 क्या कहता है, ध्यान से थोड़ा सा सुनिएगा। जब एक व्यक्ति अपनी सामान्य गति से छह बटे सात किलोमीटर की गति से चलता है, छह बटे सात किलोमीटर गति से क्या मतलब है? अगर वो पहले सात से चलता था तो अब वो छह की गति से चलता है, ठीक है, तो वह 10 मिनट देरी से पहुंचता है। चाल का अनुपात सात छह है तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा? छह सात हो जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि कितने यूनिट लेट है तो आप कहेंगे एक यूनिट लेट है। उसने कहा है 10 मिनट लेट होता है, तो उस दूरी को तय करने में उसके द्वारा लिया गया सामान्य समय क्या होगा? तो एक बराबर दस तो छह बराबर कितना हो जाएगा? 60 मिनट इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। और 60 मिनट का मतलब ही क्या होता है मेरे दोस्त? एक घंटा हो जाता है। क्या हो जाता है? एक घंटा हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ चलते हैं दोस्त। क्वेश्चन नंबर 35 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 35 क्या कहता है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 35 ने यह कहा है मेरे दोस्त, क्या कह रहा है कि एक कार अपनी दूरी को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करने में 4 घंटे का समय लेती है। तो बच्चे दूरी कैसे निकलेगी? दूरी कैसे निकलेगी? चाल कितनी है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा है और समय कितना है? 4 घंटे में चलती है। तो क्या दूरी जो होगी वो 240 किलोमीटर की हो जाएगी? उसी दूरी को, कौन सी दूरी को, जो ये आपने 240 किलोमीटर की दूरी निकाली है, उसी दूरी को डेढ़ घंटे में तय करना है, यानी चाल निकालनी है। चाल बराबर दूरी, दूरी वही है 240 किलोमीटर और समय है डेढ़ घंटा। पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, 15 एकम 15 छिक्का 90, 160 किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगी। रेशो से भी आराम से कर सकते हैं क्योंकि दूरी बराबर है तो जो समय का अनुपात होगा, पहले 4 घंटे था अब डेढ़ घंटे है, जो समय का अनुपात होगा उसी का उल्टा चाल का अनुपात हो जाएगा।
अगर मैं आपसे समय का अनुपात पूछूं तो समय का अनुपात जो है वो चार और डेढ़ का है। पांच अट्ठे चालीस, पांच तिया पंद्रह, तो चाल का अनुपात तीन आठ का हो जाएगा। पहले चाल तीन थी, अब चाल आठ है। उसने पहले चाल साठ दी हुई है तो एक पार्ट की वैल्यू बीस हो जाएगी, तो आठ पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे अब चाल जो होगी वो एक सौ साठ हो जाएगी। क्या हो जाएगी? अब चाल जो है वो एक सौ साठ हो जाएगी। तो चाहे रेशो मेथड से करो चाहे डायरेक्टली करो, आंसर आप लोगों के सामने आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आप लोगों के सामने है, आराम से पढ़िए भाई क्वेश्चन को, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। एक कार 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 40 मिनट, अगले 45 मिनट में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है और डेढ़ घंटे 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है, तो पूरी यात्रा के लिए कार की औसत गति क्या होगी? औसत गति आप लोग जानते हैं कि कुल दूरी बटे कुल समय होता है, तो पहले कुल दूरी निकाल लीजिए। 45 किलोमीटर प्रति घंटा, 45 किलोमीटर प्रति घंटा, प्रति घंटा नीचे 60 मिनट लिख लेते हैं। अगर चाल की गुणा समय में कर देंगे, 40 मिनट चलती है तो कितनी दूरी तय करती होगी? तो आप लोग कहेंगे बच्चे पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौका साठ, चार से काटेंगे तो ये 30 किलोमीटर की दूरी तय करती होगी। आगे क्या कह रहा है, 45 मिनट में 60 किलोमीटर प्रति घंटा, 60 किलोमीटर प्रति घंटा, घंटे का मतलब 60 मिनट हो गया, तो 45 मिनट में कितनी दूरी तय कर लेगी बच्चा? चाल की गुणा समय में कर दो, तो यहां से क्या हो जाएगा, तो ये 45 मिनट 45 किलोमीटर हो जाएगा। उसने कहा है अगले डेढ़ घंटे 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अगले डेढ़ घंटे, तो चाल की गुणा समय में कर देंगे तो बच्चे ये दूरी निकल के आ जाएगी 75 आ जाएगी। क्या यही दूरी आएगी? हो गया क्वेश्चन, हो गया क्वेश्चन बच्चे, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अगर शुरुआत की दूरी पूछूं तो 30 आप लोगों को दी हुई है, उससे अगली दूरी पूछूं तो 45 आप लोगों को दी हुई है, और लास्ट दूरी पूछूं तो 75 किलोमीटर आप लोगों को दी हुई है। कुल दूरी बटे कुल समय, समय यहां कितना है 40 मिनट है, समय यहां कितना है 40 मिनट है, समय यहां कितना है 45 मिनट है, और डेढ़ घंटे का मतलब होता है 90 मिनट है, ठीक है। ये किलोमीटर में है, ये मिनट में है बच्चे, ध्यान से सुनेंगे आप देखेंगे 75 और 5 80 और 40 120 और 30 150 किलोमीटर आ जाएगा। और यहां देखेंगे 90 और 45, 90 5 और यहां 5 आ गया, और 9 और 4 13 और 7 17 आ जाएगा, 175 ही आएगा।
175 मिनट की बच्चा आप लोग क्या बना लो, 175 मिनट के घंटे बना लो, तो आप कहेंगे दो घंटे पचपन मिनट हो जाएंगे। दो घंटे पचपन मिनट इसकी सेकंड बनाओ, पांच से काटोगे ग्यारह बार, पांच से काटोगे बारह बार, बारह दूनी चौबीस और ग्यारह कितना हो जाएगा, पैंतीस बटे बारह हो जाएगा, पैंतीस बटे बारह हो जाएगा, ये घंटे हो जाएगा। ये आपके सामने जवाब आ जाएगा बच्चे। थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, पांच से काटेंगे तीस बार, पांच से काटेंगे सात बार, तो तीन सौ साठ बटे सात आ जाएगा। ठीक है, सात पंजे पैंतीस होगा, एक बचेगा, सात एकम सात होगा, तीन बचेगा, सात चौक अट्ठाईस, इक्यावन पॉइंट चार इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number D is the right answer. Option number D इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई। पहले बच्चा हमें कुल दूरी निकालनी होगी, हर हाल में निकालनी होगी। तो ये आप लोग जो है अगर ऐसा क्वेश्चन अब पेपर में टकरा जाए तो दोस्त ऐसे क्वेश्चन से हाथ जोड़ के आगे बढ़ जाना, ये स्किप करने वाला क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या कहता है, फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। नीरज सर के बच्चे पापा की तबीयत खराब है थोड़ी सी और इस वजह से वो क्लास नहीं ले रहे हैं। ठीक है, थोड़े से पापा की तबीयत ज्यादा खराब है, इस वजह से क्लास नहीं ले रहे हैं। क्वेश्चन ने कहा 120 मीटर और 180 मीटर की लंबाई वाली दो ट्रेनें, दो ट्रेन है मेरे दोस्त, एक 120 मीटर की है और एक जो है मेरे दोस्त कितने मीटर की है, 180 मीटर की दी हुई है। उससे कहा है 34 किलोमीटर प्रति घंटा और 32 किलोमीटर प्रति घंटा। ये 34 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है और ये जो है ये 32 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है। ठीक है, समान गति से विपरीत दिशा में यात्रा कर रही है। दोनों ट्रेनों द्वारा एक दूसरे को पार करने में लगने वाला समय। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। दोनों की लंबाइयों को जोड़ दीजिए, 300 मीटर हो जाएगा। 300 मीटर को बच्चा दोनों की चाल से विभाजित कर दीजिए क्योंकि विपरीत दिशा में है, तो छियासठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। इसको मीटर पर सेकंड में बनाने के लिए पांच बटे अट्ठारह से गुणा करेंगे तो ये मीटर पर सेकंड में बन जाएगा, क्योंकि आंसर वो आपसे सेकंड में चाहता है। आंसर वो आपसे बच्चा सेकंड में चाहता है। काटा पीटी मचेगी, छह से काटोगे पचास बार, छह से काटोगे ग्यारह बार, यानी कि 905 से काटेंगे दस बार, 180 बटे ग्यारह सेकंड आ जाएगा। क्या आ जाएगा बच्चे? 180 बटे ग्यारह सेकंड इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का जवाब होगा। जब भी दो वस्तु, जब भी दो वस्तु विपरीत दिशा में चल रही हो तो दोनों की चालों का योग ही सापेक्ष चाल होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्त अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या कहता है बच्चे? एक बार बुक लाना भाई, SSC GD वाली।
क्वेश्चन नंबर 38 को एक बार पढ़ेंगे और मुझे बताएंगे दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। 336 नंबर नहीं समझ में आया है, बाद में देख लेना, एक बार देख लेना आ जाएगा। ठीक है सर, चोर पुलिस वाले भी हैं क्या क्वेश्चन? भाई मुझे नहीं पता है कौन से क्वेश्चन है। ठीक है, समझिए एक बार क्वेश्चन को। एक ट्रेन 70 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 5 घंटे चलती है, एक घंटे में 70 किलोमीटर, यानी अगर चाल की गुणा समय में कर देंगे, चाल की गुणा समय में कर देंगे बच्चे, तो क्या आपके सामने दूरी निकल के आ जाएगी 350 किलोमीटर। अब उसने कहा क्या है, उसने कहा है और स्टेशन ए पर रुकती है, स्टेशन ए से ट्रेन 3 घंटे के लिए 66 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से स्टेशन बी पहुंचती है। 66 की गति से बच्चा 3 घंटे चलती है, 66 की गति से 3 घंटे चलती है तो एक सौ अट्ठानवे किलोमीटर की दूरी तय कर लेती होगी। तो ट्रेन द्वारा तय की गई कुल दूरी आप लोगों से पूछना चाह रहा है, तो बच्चे क्या टोटल दूरी को हम लोग जोड़ देंगे, 9 और 5 14 को 4 हासिल 1, क्या 548 किलोमीटर की दूरी हो जाएगी। यानी क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा, option number B is the right answer. Option number B क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 39 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 39 क्या कहता है, एक बार क्वेश्चन को पढ़िए बच्चा और मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 39 आप लोगों के सामने है, जल्दी से समझिए बच्चे। क्वेश्चन ने कहा है एक ट्रेन अपनी सामान्य गति के 1/4 चाल से जा रही है, यानी अगर सामान्य गति 4 की थी तो इसके 1/4 से जा रही है, यानी ये एक गति से जा रही है, तो समान चाल का अनुपात 4 1 का दिया हुआ है, तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, समय का अनुपात उल्टा हो जाएगा। उसे अपने गंतव्य तक पहुंचने में अतिरिक्त 60 मिनट लगते हैं। मेरे हिसाब से कितने मिनट फालतू हैं, 3 मिनट। उसने 60 मिनट बोला है तो क्या एक पार्ट की वैल्यू जो है वो 20 के बराबर आ जाएगी। अगर एक पार्ट की वैल्यू जो है वो 20 के बराबर आ चुकी है तो समान दूरी को तय करने के लिए अपना सामान्य समय ज्ञात करो। एक बराबर 20 तो वो एक ही बराबर पूछ रहा है दोस्त, तो 20 मिनट का समय लगेगा। एक बराबर 20 यानी 20 मिनट का समय लगेगा। ठीक है, ऊपर करना भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। मैं एक बार देख लेता हूं बच्चे, इसके 69 क्वेश्चन है, एक बार नाव तथा धारा में देख लिए जाते हैं कितने क्वेश्चन है, एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस पेज नंबर पे।
अच्छा, नाव तथा धारा तो मेरे ख्याल से दीपक भाटी सर ने भी कराया है, है? नाव तथा धारा भाई दीपक भाटी सर ने भी कराया है बुक सॉल्यूशन, बताएंगे एक बार। टोटल है इसमें 35 क्वेश्चन। नाव तथा धारा दीपक भाटी सर ने कराया है? नहीं कराया। चलिए, आज हमारे पास 27 तारीख है और कल 28, 29, 30, 31 और चैप्टर बच रहे हैं हमारे पास। सिंप्लीफिकेशन एक बच रहा है, रेशो भी हो गया, एक time & distance कल हो जाएगा, बोट एंड स्ट्रीम कोई नहीं, ज़्यादा भी क्वेश्चन नहीं है, मेंसुरेशन बचेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 का जवाब दीजिए, क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 40 आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एवरेज करा चुका हूं। देखिए, एक ट्रेन साढ़े तीन घंटे के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से यात्रा करती है। 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से साढ़े तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे का मतलब सात बटे दो घंटे होता है, यानी कि 140 किलोमीटर की यात्रा करती है। कितनी किलोमीटर की? तो आप कहेंगे 140 किलोमीटर की यात्रा करती है, ठीक है। और फिर ढाई घंटे के लिए 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करती है। ढाई घंटे मतलब पांच बटे दो के लिए, तो चाल की गुणा समय में करेंगे तो दूरी आएगी, यानी 150 किलोमीटर वो यहां जाती है। तो उसने कहा है ट्रेन पूरे छह घंटे में कितनी दूरी तय करती है, तो दोनों दूरी को जोड़ेंगे तो सवाल का जवाब क्या हो जाएगा, 290 किलोमीटर इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number D is the correct answer. क्या हो जाएगा बच्चे? ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 41 आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर 41 आप लोगों के सामने है बच्चे, फटाफट मुझे बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 41 आप लोगों के सामने है, क्या कहना चाह रहा है, रिकॉर्डेड क्लास है दोस्त बिल्कुल। विष्णु स्थान ए से स्थान बी के लिए सुबह 10 बजे निकलता है। यहां विष्णु है, सुबह 10 बजे यहां से निकलता है स्थान ए से स्थान बी के लिए, और सुदीप स्थान बी से स्थान ए के लिए दोपहर 2 बजे छोड़ देता है। यहां से सुदीप 2 बजे जो है वो दोपहर 2 बजे निकलता है, ठीक है। दोनों स्थानों के बीच की दूरी जो है वो 556 किलोमीटर है। दोनों स्थानों के बीच की दूरी जो है वो 556 किलोमीटर है। यदि विष्णु की गति जो है वो 42 किलोमीटर प्रति घंटा है, विष्णु की गति 42 किलोमीटर प्रति घंटा दी हुई है और सुदीप की गति जो है वो 55 किलोमीटर प्रति घंटा दी हुई है, तो आपसे पूछा है तो किस किसी स्थान पर वे एक दूसरे से कब मिलेंगे, यानी कितने समय उन दोनों का मिलन होगा, कितने समय जो है वो उन दोनों का मिलन होगा, ठीक है। चलिए ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्त।
अगर मैं आपसे कहूं ये 10 बजे चला था विष्णु और ये 2 बजे चलता है तो ये 4 घंटे चल चुका होगा जब उसके चलने का टाइम हुआ होगा। ये एक घंटे में 42 जाता है तो 4 घंटे में कितना चला गया होगा, एक सौ अड़सठ किलोमीटर। अगर मैं इसमें से एक सौ अड़सठ घटा दूं तो 16 में से 8 गए 8, 14 में से 6 गए 8, 4 में से क्या आगे 388 किलोमीटर की दूरी बचेगी। यानी 2 बजे ये व्यक्ति यहां पहुंच चुका होगा एक सौ अड़सठ किलोमीटर की दूरी तय करके, और इधर जो दूरी बची होगी वो 388 किलोमीटर की बची होगी। अब 2 बज चुके हैं, दोनों का चलने का समय स्टार्ट हो चुका है। तो मेरे दोस्त ये कितने समय बाद मिलेंगे? दोनों के बीच की दूरी 2 बजे क्या थी, तो आप कहेंगे 388 किलोमीटर। जब दोनों वस्तु विपरीत दिशा में है तो दोनों की चालों का योग ही सापेक्ष चाल होगा। 55 और 42 कितने हो जाएंगे बच्चा, 97 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएंगे। तो आप देखेंगे बच्चे सत्तानवे चौक 388 होते हैं, यानी 2 बजे से 4 घंटे बाद जो है इन दोनों का मिलन हो जाएगा। 2 बजे से 4 घंटे बाद जो है इन दोनों का मिलन हो जाएगा। तो आप कहेंगे 6 बजे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सर जो आपने बुक ले रखी है कौन सी है? ये बुक बच्चा अपनी बुक है ये, ठीक है, अपनी बुक है। तो सवाल का जवाब 6 घंटे हो जाएगा। चांद तारे और सितारे बना लीजिए। क्वेश्चन बहुत प्यारा है, मेरा दिल का टुकड़ा है, मेरे दिल के टुकड़ा को बना लीजिए बच्चे। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, है ना, पूछे जाने लायक क्वेश्चन है, ऐसा जरूर करिए, मतलब इस क्वेश्चन को जरूर करिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 क्या करता है, कहता है, समझिए बात को थोड़ा सा ध्यान से। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है दोस्त, बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए। हाँ, क्वेश्चन ने क्या कहा है, 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती हुई बाइक 2 घंटे के लिए कुछ दूरी तय करती है, कुछ दूरी जो है वो तय करती है। यानी एक घंटे में अगर चाल जो दी हुई है वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा दी हुई है, चाल की गुणा अगर हम समय में कर देंगे तो क्या वो दूरी जो निकल के आएगी वो 60 किलोमीटर आ जाएगी, ठीक है। जबकि दूसरी बाइक 35 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है और बाइक ए के समान दूरी तय करती है, तो बाइक ए के समान दूरी जो है वो 60 किलोमीटर दूरी जो है वो 35 की गति से चलती है, तो कितने घंटे में तय कर देगी बच्चे मेरे दोस्त? 5 से काटोगे 12 बार, 5 से काटोगे 7 बार, यानी कि ये 12/7 घंटे में तय कर देगी उस दूरी को, ठीक है।
ये ए वाली है, ये ए है और ये बी है, ठीक है। उतनी ही दूरी 35 की गति से बारह बटे सात घंटे में तय कर देगी। बाइक ए द्वारा लिए गए समय का, बाइक ए द्वारा कितना समय लिया जाता है? दो घंटे लिया जाता है। बाइक बाइक बी के द्वारा लिए गए समय का अनुपात क्या होगा? लैंग्वेज में थोड़ा सा करेक्शन कर लेना। बी ने जो समय लिया है वो बारह बटे सात घंटे लिया है बच्चे, दो से काटेंगे छह बार तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा? सात बटे छह हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बच्चे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या इतना बवाल हम लोगों को करने की जरूरत थी? क्या इतना बवाल जो है हम लोगों को करने की जरूरत थी? आप कहेंगे बिल्कुल जरूरत नहीं थी, आपने ये फालतू का बनाया है, मत करिए ऐसा बच्चे। अगर वो दूरी समान कह रहा है जबकि दूसरी बाइक बाइक ए के समान दूरी तय करती है, अगर दूरी समान है तो जो उनकी चाल का अनुपात होगा, जो उनकी चाल का अनुपात होगा, क्या उसी का उल्टा जो है उनके समय का अनुपात होगा? जो उनकी चाल का अनुपात होगा उसी का उल्टा जो है इनके समय का अनुपात हो जाएगा। अगर चाल का अनुपात छह सात है तो समय का अनुपात कितना हो जाएगा? क्या समय का अनुपात जो है वो सात छह हो जाएगा? बात समझ में आ गई होगी, बहुत अच्छे से आप लोगों के आ गई होगी, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर तैतालीस आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर तैतालीस आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए क्या होगा। बस केवल दो क्वेश्चन और हैं, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक आदमी स्कूटर पर सात घंटे में 245 किलोमीटर की दूरी तय करता है। यदि वह स्कूटर की गति के तीन बटे सात पर इलेक्ट्रिक साइकिल की सवारी करता है तो चार घंटे में इलेक्ट्रिक साइकिल पर कितनी दूरी तय की जा सकती है? कुछ नहीं है, केवल और केवल उलझाने वाला क्वेश्चन है, समझिएगा बात को, समझिएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि उस बच्चे स्कूटर की चाल क्या होगी तो आप कहेंगे स्कूटर की चाल होगी दूरी बटे समय। दूरी बटे समय जो होती है वो स्कूटर की चाल हो जाएगी। क्या स्कूटर की चाल आपके सामने आ चुकी है? उसने कहा यदि वह स्कूटर की गति के तीन बटे सात पर इलेक्ट्रिक साइकिल की सवारी करता है, इस गति पे नहीं, इसके तीन बटे सात पर इलेक्ट्रिक साइकिल की सवारी करता है, तो बच्चा ये चाल आपके सामने आ गई, इलेक्ट्रिक साइकिल की चाल आपके सामने आ चुकी है। तो चार घंटे में इसके द्वारा तय की गई दूरी बता दो। अगर ये चाल है तो चाल की गुणा समय में कर दीजिए, चार घंटे में इसके द्वारा तय की गई दूरी बता दो। तो आंसर आपके सामने है, सात तिया इक्कीस होगा, सात पंजे पैंतीस होगा, सात पंजे पैंतीस होगा, पांच तिया पंद्रह चौका साठ हो जाएगा। यानी सवाल का जवाब कितना हो जाएगा? साठ किलोमीटर इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number D is the correct answer. क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? ऑप्शन नंबर डी ही इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस। क्या होगा बच्चे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? फटाफट से मुझे बताइएगा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर चवालीस आप लोगों के सामने है। छुट्टी हो जाएगी पैंतालीस के बाद, छुट्टी हो जाएगी बच्चे पैंतालीस के बाद। हाँ चलिए इस क्वेश्चन को बता दीजिए, पैंतालीसवां क्वेश्चन जो है वो होमवर्क में करिएगा, ठीक है। दो ट्रेनें क्रमशः स्थान ए और बी से शुरू होती हैं और एक दूसरे की ओर क्रमशः 60 किलोमीटर प्रति घंटे और 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा करती हैं। एक दूसरे की ओर बच्चा पहले की गति कितनी है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। दूसरे की गति कितनी है? तो आप कहेंगे 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। एक दूसरे की तरफ चलती हैं तो बच्चा ऐसे बना दो एक दूसरे की तरफ, ठीक है। जब तक वे मिलती हैं तेज गति वाली ट्रेन धीमी ट्रेन की तुलना में 110 किलोमीटर अधिक यात्रा कर चुकी होती है। बच्चा मैंने मान लिया ये यहां से चली है और यहां से ये चली है, तो जो तेज चलने वाली ट्रेन है बच्चे अगर दोनों समान समय पर चली होंगी तो जिस पॉइंट पर वो मिली होंगी वहां तक उनके द्वारा लिया गया समय जो होगा वो समान होगा। मान लो दोनों 12 बजे चली हैं और बीच में कहीं 12:50 पर ये दोनों मिलती हैं, तो इसने 50 मिनट में वही दूरी तय करी होगी, इसने भी 50 मिनट ही लिए होंगे उस दूरी को तय करने में, ठीक है बच्चे। जिसकी चाल ज्यादा होगी वो ज्यादा दूरी तय करेगी, जिसकी चाल कम होगी वो कम दूरी तय करेगी। अगर बच्चे समान समय होता है, समान समय होता है तो जो उनकी चाल का अनुपात होता है वही उनकी दूरी का अनुपात होता है। अगर समय जो है वो समान दिया हुआ है तो जो उनकी चाल का अनुपात होता है वही उनकी दूरी का अनुपात होता है। तो अगर चाल का अनुपात देखूं तो छह पांच है, तो इसके द्वारा तय की गई दूरी छह है और इसके द्वारा तय की गई दूरी पांच है। ये तेज चलने वाला कितनी फालतू दूरी तय कर चुका है? एक तय कर चुका है। उसने कहा है 110 किलोमीटर की अधिक यात्रा तय कर चुका होता है। तो एक बराबर 110 आ गया, एक बराबर 110 आ गया, तो उसने दोनों के बीच की दूरी पूछा है, यानी कि 6 और 5 11 की वैल्यू वो पूछना चाह रहा है। 11 की वैल्यू वो पूछना चाह रहा है। एक बराबर 110 तो 11 बराबर कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे 1210 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। 1210 जो है इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। और ये रहा आपके होमवर्क का क्वेश्चन। कल जो है वो 46वें क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, कल जो है वो 46वें क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और उनहत्तर टोटल क्वेश्चन है दोस्त, 25 क्वेश्चन जो है वो मैं आपको कल कराऊंगा, ठीक है। 25 क्वेश्चन कल कराऊंगा। कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा। जिन लोगों ने अभी इस लाइक के बटन को टेढ़ा मेढ़ा नहीं किया है वो इस बार एक बार टेढ़ा मेढ़ा जरूर करें। बहुत उम्मीदें हैं आप लोगों से बच्चे।
और उम्मीदें यहाँ टेढ़ा मेढ़ा करते हो, करो मत करो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सिलेक्शन वाला बटन जो है वो दबना चाहिए। इस बार सिलेक्शन होना चाहिए, हर हाल में होना चाहिए। अगर ये टॉपिक में दिक्कत है तो इसका इंपॉर्टेंट पोर्शन कौन कौन से होते हैं। एक तो वो इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है जब औसत चाल आप लोगों से पूछी जाती है। एक इंपॉर्टेंट पोर्शन वो होता है अपनी गति के छह बटे सात से चलता है तो इतना लेट पहुंचता है तो उसका सामान्य समय कितना होगा। एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो होता है इतने की गति से जाता है तो इतने मिनट लेट पहुंचता है, इस गति से जाता है तो इतने मिनट पहले पहुंचता है, तो घर से कार्यालय की दूरी कितनी होगी। तो ये तीन से चार टाइप के जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तो चोर सिपाही वाला भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन गया। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग कर लीजिए, ज्यादा भी ना करो। वैसे तो आज आप लोगों को चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी और अगर थोड़ी बहुत कमी रह गई है तो दोबारा से वीडियो देख लेना, आप लोगों के आ जाएगी। ठीक है दोस्त, चलो फिर मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। क्लास को लाइक अवश्य करें, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए बच्चे, बिल्कुल भी आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है। आपका नहीं होगा तो किसका होगा? अगर हमने तीन महीने चार महीने पढ़ाई की है तो रिजल्ट भी हमारा ही होगा, रिजल्ट उनका थोड़ी ना होगा जो आराम से सो रहे हैं। तो इसलिए बच्चा ये सोच के आपको पढ़ना है कि जहां तीन चार महीने हमने लग के पढ़ाई की है तो चंद दिन और हम लोगों को पढ़ाई करनी है और उसके बाद हमें अपना जीवन जो है वो सुरक्षित कर लेना है। ठीक है दोस्त, तो मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। Okay, tata, bye bye, good night.